Good evening guys, good afternoon. कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं एपीएस आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल lab पर। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं साइंस के मैराथन का आज चौथा दिन, जिसमें हम लोग शुरू कर रहे हैं आज केमिस्ट्री। और केमिस्ट्री के आपके 300 सवाल होंगे। दैट मीन्स 100 सवाल आज, 100 सवाल कल और 100 सवाल परसों। इन 300 क्वेश्चन में हम लोग रिवीजन करेंगे, रिवीजन के साथ साथ में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को नोटिस करेंगे। और थर्ड चीज़, हर क्वेश्चन के पास में जहां पे मुझे लगेगा कि कुछ आपको होमवर्क देना है तो मैं वहां पे आपको होमवर्क दूंगा, और आप लोगों का काम भी यही रहेगा कि उस होमवर्क को पूरा करना, क्योंकि तैयारी तभी पूरी हो पाएगी जब थोड़ा सा प्रयास हम करें, थोड़ा सा प्रयास आप लोग करें। तो दोनों लोगों की मेहनत से ही तैयारी पूरी हो पाती है। तो मैं बता दूंगा होमवर्क कहाँ से कैसे करना है, और बस वो होमवर्क आपको कंप्लीट करना है डेली का डेली, ठीक है, जितना होता जाए। तो इसी वजह से सिलेक्शन मिलेगा। और सिलेक्शन जो लेने वाले होते हैं ना, कुछ अलग नहीं करते हैं, बस यही है कि वो अपना रूटीन, कंटिन्यूटी, इंटीग्रिटी, इन सब पे क्या करते हैं, मेहनत करते हैं और एक कंटिन्यूटी बना के रखते हैं। तो जो आपको होमवर्क मिले वो आप लोग करते जाइएगा, बाकी हम लोग कराते जाएंगे, और आई होप कि बहुत जल्दी आप लोगों को सिलेक्शन मिल जाएगा। चलिए शुरू करते हैं हम लोग आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन, <clears throat> मैं बढ़िया हूं मयंक, आप भी बढ़िया होंगे आई होप, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, ये <clears throat> अभी क्वेश्चन नहीं आ रहा, चलो देखिए। सबसे पहली बात क्या होती है कि जो केमिस्ट्री पढ़ने से पहले एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आप लोगों से स्कूल टाइम में जब आप लोगों ने नाइन टेंथ में पहले केमिस्ट्री पढ़ना शुरू किया होगा तो आपके टीचर्स ने भी आपसे बोला होगा कि बच्चा पहले पीरियोडिक टेबल आपको जान लो कि पीरियोडिक टेबल क्या होती है और कितने एलिमेंट हैं जिसके आपको mass number and atomic number आपको याद होने चाहिए। तो एक से लेके बीस तक, कहाँ से लेकर एक से लेके बीस तक, मतलब हाइड्रोजन से लेकर कैल्शियम तक के आपको एटॉमिक नंबर याद होने चाहिए और मास नंबर याद होने चाहिए। तो पहला होमवर्क आप लोगों का आज यही है कि आप लोग जाएंगे और जिन जिन को याद नहीं है, कहाँ तक, एक से लेकर बीस तक एटॉमिक नंबर एंड उनका मास क्या होगा, मास नंबर, ये चीज आप लोग याद रखेंगे। क्लियर है चीज, समझ गए नहीं समझ गए? चलो बढ़िया चीज है, ठीक है। तो आप याद कर लीजिएगा, एक से लेकर बीस तक आपका इंपॉर्टेंट रोल होगा। दूसरी बात, यहां से आप लोग और इंपॉर्टेंट बात एक समझिएगा कि जो आपके SSC या गवर्नमेंट एग्जाम्स में जितने भी एग्जाम्स आपके होंगे, जहां पे साइंस पूछी जाती है ना, तो इनका एजेंडा सिर्फ इतना ही होता है कि जो इंडस्ट्रियल एरिया में जितनी केमिस्ट्री यूज हो रही है, डेली यूज में जितनी केमिस्ट्री यूज हो रही है, या जो हम लोग यूज कर रहे हैं चीजें उसमें जितनी केमिस्ट्री यूज हो रही है, मतलब केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ। आप लोगों के टेंथ में नाइन्थ में चैप्टर भी रहता है साइंस की बुक के एकदम से आखिरी में, science in everyday life, chemistry in everyday life, physics in the everyday life. तो वही चैप्टर आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। उतनी ही केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायो आपको तैयार करनी है, इससे बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाना है। तो जो लोगों को ये मिसकंसेप्शन है कि बहुत डिटेल में पढ़ना है, तो डिटेल में नहीं पढ़ना है एग्जाम्स के लिए। हाँ, अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हैं, जेई की तैयारी कर रहे हैं, या और भी मान लो पॉलिटेक्निक वगैरह की तैयारी कर रहे हैं, कॉम्पिटिशन लेवल पर तैयारी कर रहे हैं ट्वेल्थ के बाद, तो आपको डीप में पढ़ना पड़ेगा, न्यूमेरिकल वगैरह सब लगानी पड़ेंगी। बट यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अप्लाइड साइंस हमको पढ़नी है। This is clear, I think ये सबको क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो यहां से लेके एक से बीस तक आप लोग याद रख, याद करेंगे पीरियोडिक टेबल में क्या क्या होता है। दूसरी चीज सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, ठीक है, कैसे आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है। जैसे आपका मान लीजिए चार इलेक्ट्रॉन है, तो चार इलेक्ट्रॉन मान लीजिए कार्बन, कार्बन ले लीजिए, कार्बन छह इलेक्ट्रॉन ले लेते हैं, तो कैसे इसका आखिरी ऑर्बिट में होगा, पहली ऑर्बिट में होगा। तो जब भी कोई एटम होता है उसमें क्या होता है, पहली ऑर्बिट होगी, पहली ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन होंगे। ये रूल बनाए गए हैं जो केमिस्ट्री के रूल हैं उनके बेसिस पे बात कर रहा हूं मैं, अपना कोई रूल नहीं बना रहा हूं। अगर यहाँ पे है तो दो इलेक्ट्रॉन होंगे, दो दो, उसके बाद आठ होंगे, ठीक है, उसके बाद आठ होंगे, ठीक है। इस तरीके से आपका क्या करना है, सिर्फ आपको बीस तक याद करना है, इसके ऊपर नहीं जाना है। समझ गए ये चीज, नहीं समझ गए। दूसरा किस तरीके से कॉन्फ़िगरेशन होता है, वन एस टू मतलब पहली ऑर्बिट, फिर two S two, two P six यानी कि छह दो आठ तीसरी ऑर्बिट, दूसरी ऑर्बिट, फिर आपका three S two, three P आपका सिक्स यानी कि तीसरी ऑर्बिट। समझ गए चीज। तो इस तरीके से आपको ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं ये पता होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन क्या होते हैं ये पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रॉन में नेगेटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन में पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूट्रॉन में न्यूट्रल चार्ज होता है, ये पता होना चाहिए। एटॉमिक नंबर क्या होता है ये पता होना चाहिए, मास नंबर क्या होता है ये पता होना चाहिए। बस इतनी इंपॉर्टेंट चीजें अगर आपको पता है तो आपको बेसिक चीजें समझने में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अगर इन लोगों को चीज रिवाइज नहीं है चीजें तो वो आप लोग आज रिवाइज कर लीजिएगा बैठकर केमिस्ट्री में ही बेसिक चीजें जितनी मैंने आपको बताई हैं। चलिए शुरू करते हैं हम लोग क्वेश्चन से अब, क्योंकि हंड्रेड क्वेश्चन कर रहे हैं और बहुत ही फास्ट रिवीजन होगा। इसके साथ साथ में जो जो पॉइंट आपको नहीं आते हैं उसका होमवर्क में नोट करिएगा, उनको बाद में आप पढ़िएगा। So the first question is beryllium sulphate is less soluble in water due to. Beryllium sulphate पानी में कम घुलनशील होने का कारण क्या है? It is high inflammable energy, low energy of dissociation, low inflammable energy या आयनिक बॉन्ड। लोनिक बॉन्ड नहीं होगा, आयनिक बॉन्ड होगा यहां पर, या लोनिक बॉन्ड जैसी कोई चीज नहीं होती, आयनिक बॉन्ड। क्लियर है चीज? इनमें से किस वजह से ये आपका लेस सोल्यूबल होगा वाटर में? तो आप ध्यान रखेंगे ये चीज, जितनी भी सब्सटेंसेस होते हैं जो हाई इनफ्लेमेबल एनर्जी होती है जिनकी, ठीक है, आप इनफ्लेमेबल कह लीजिए चाहे फ्लेमेबल कह लीजिए, दोनों ही चीजें सेम है। तो हाई इनफ्लेमेबल एनर्जी वाले जितने भी सब्सटेंसेस होते हैं वो लेस सोल्यूबल इन वाटर होते हैं। पहली चीज तो ये याद रखेंगे। बेरिलियम जो सल्फेट है जिसका फॉर्मूला होता है बी एस ओ फोर, क्या होता है फॉर्मूला? B E S O four. साथ साथ में फॉर्मूले भी आप पढ़ते जाइएगा। B E S O four is the formula of beryllium sulphate. एक, एक तरीके का व्हाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है, ठीक है। कैसा सॉलिड होगा? व्हाइट, व्हाइट सॉलिड होगा, पहली चीज तो ये। दूसरा पॉइंट आप नोट करेंगे ये कि ये आपका बेरिलियम जो सॉल्ट और सल्फ्यूरिक एसिड दो को मिला के बनाया जाता है। किसको? Beryllium salt plus sulphuric acid यानी कि एच टू एस ओ फोर। और इसका जो इन्फ्लेमेबल एनर्जी होती है कितने डिग्री सेल्सियस होती है? फोर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। तो मतलब टेम्परेचर काफी ज्यादा हाई है, इस वजह से ये लेस सोल्यूबल वाटर होता है। और करेक्ट आंसर हो जाएगा यहां पर ए, उच्च ज्वलनशील ऊर्जा या हाई इनफ्लेमेबल एनर्जी। समझ गए ये चीज? चलिए आगे बढ़ा जाए। हाँ, डिओड्रेंट वगैरह हाई इनफ्लेमेबल एनर्जी की वजह से, बहुत अच्छा। चलो आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, तो ये पॉइंट आप समझ गए होंगे। यहाँ से एक चीज और नोट कर लीजिएगा कि इनफ्लेमेबल हो या फ्लेमेबल हो, दोनों वर्ड यहाँ पे यूज हो रहे हैं तो दोनों का मतलब ही सेम होता है। आप लोग कभी-कभी ये कंफ्यूजन में रहते हैं, हम लोग या मैं आप जब भी पढ़ते थे कि फ्लेमेबल का उल्टा होता है इनफ्लेमेबल, इनफ्लेमेबल का उल्टा होता है फ्लेमेबल, बट ऐसा नहीं है, दोनों ही सब्सटेंसेस इजिली इग्नाइटेड होते हैं। जैसे गैसोलीन हो गया, प्रोपेन हो गया, वुड हो गया, ये सब क्या हो जाएंगे, फ्लेमेबल या इनफ्लेमेबल में आते हैं। लेकिन जो नॉट इजिली इग्नाइटेड हो, तो इजिली इग्नाइटेड नहीं होते हैं, जल्दी नहीं जलते हैं, उनको बोलते हैं हम लोग नॉन फ्लेमेबल। जैसे आपका ईंट हो गई, कंक्रीट हो गया, स्टील हो गई, पानी हो गया, इनमें आप आग लगाएंगे तो आग नहीं लगेगी, लेकिन जितनी चीजों में जल्दी से आग लग जाती है वो, वो कहलाते हैं इनफ्लेमेबल या फ्लेमेबल। क्लियर है चीज? चलिए, ज्वलनशील या अज्वलनशील पदार्थ, ज्वलनशील या अज्वलनशील पदार्थ बोलेंगे हिंदी में, मतलब ज्वलनशील मतलब जो जल्दी से जल जाए, अज्वलनशील मतलब जो जल्दी से ना जले। ठीक है चीज। चलो अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे आप, ठीक है, एक वर्ड और यूज हुआ है यहाँ पर, देखेंगे एक चीज यहाँ पे कि यहाँ पे दो वर्ड और यूज हुए हैं, energy of dissociation and the ionic bond, ये वर्ड और यूज हुए हैं। आयनिक बॉन्ड होते हैं जो आयंस के बीच में बनते हैं, एनर्जी ऑफ डिसोसिएशन क्या होती है वो और समझ लीजिए इसके साथ में। पहली चीज जो बॉन्ड एनर्जी होती है, जैसे आप क्या हुआ कि बॉन्ड बन रहा है, मान लो सी सी जुड़ रहा है, कोई भी चीज बॉन्ड बना रही है तो बॉन्ड बनाने में एनर्जी लगती है, लगती नहीं लगती है, मतलब जैसे मान लो मुझे किसी से दोस्ती करनी है, जो हमारे रिलेशनशिप्स होते हैं, हमारी दोस्ती या हमारा जो परिवार चलता है, उसमें बोलते हैं ना कि केमिस्ट्री अच्छी नहीं है आपकी, तो केमिस्ट्री वर्ड क्यों यूज किया जाता है? केमिस्ट्री वर्ड इसीलिए यूज किया जाता है कि इसमें बहुत सारी ऐसी प्रॉपर्टीज होती हैं जो जनरल लाइफ से आपकी मिलती हैं। जैसे मान लीजिए किसी को मुझे दोस्ती करनी है, किसी के साथ मुझे रहना है, तो मुझे कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा किसी न किसी एनर्जी का, किसी न किसी फॉर्म में। तो एनर्जी, टाइम, मनी सब एक ही चीज होती है। तो वो अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो बॉन्ड आपका बना रहेगा, लेकिन जब बॉन्ड टूटते हैं तो उससे एनर्जी निकलती है। तो ऐसे आप ऐसे याद रखेंगे कि बॉन्ड के फॉर्मेशन में एनर्जी लगती है, एनर्जी देनी पड़ती है, लेकिन बॉन्ड जब टूटते हैं जिसको बोलते हैं बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, तो इसमें एनर्जी आपकी बाहर निकलती है। ठीक है, समझ गए चीज? चलो आगे बढ़े। अगला question, what is the name of that system which uses radioactivity to decide the period of materials of pre historic period? मतलब जो पुराने टाइम के जितने भी मटेरियल हुआ करते थे या जो हमें पुरानी खोज में जो चीजें मिलती हैं वो हम कैसे पता करते हैं कि कितने टाइम पहले की हैं, कब की हैं, कब की नहीं है। तो मेनली जो अर्थ पे जितनी भी चीजें बनी हुई हैं वो कार्बन से बनी हुई हैं, जिस वजह से ये यूज होता है कार्बन डेटिंग। और इसमें जो सी फोर्टीन कार्बन होता है, कार्बन सी फोर्टीन, सी फोर्टीन, इससे आपका मतलब चेक करते हैं कि कितनी कार्बन डेटिंग है, कितना पुराना है कार्बन, तो उससे पता लग जाता है कि कितने साल पुराना है। लेकिन अप्रोक्स पता लगाते हैं लोग, एकदम से एग्जैक्ट नहीं होता है। चीजें किसमें होती हैं, अप्रोक्स में होती हैं। तो carbon dating is the correct answer, so C option is the correct. ठीक है, चलो आगे बढ़े। इसी तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे केमिस्ट्री में, बहुत ज्यादा डीप में नहीं जाना है इसमें। चलिए ठीक है, तो कार्बन डेटिंग मतलब कैसे करते हैं, इसका एक प्रोसेस होता है बेसिकली कार्बन डेटिंग करने का। ऐसा नहीं कि मतलब कोई हमें मेटल मिला उसने हमने कर लिया, तो ऐसा नहीं होता। सबसे पहले क्या करते हैं इसमें कार्बन डेटिंग में आप देखेंगे यहाँ पर कि कोई भी कार्बन मिला हमको, जैसे मान लीजिए कोई भी बोन मिली, कोई भी हड्डी मिली, हड्डी को क्या मिलेगी, हड्डी मिलने के बाद उसको क्या करते हैं, क्लीन करते हैं। हड्डी को क्लीन करने के बाद उसका एक छोटा सा सैंपल, ठीक है, और उसके छोटे छोटे पीस में उसको बांट देते हैं। उसके बाद उसको उसमें उसमें ट्रीटमेंट करते हैं कई तरीके से, बीक एंड एडिट वगैरह जो चीज़ें सब्सटेंस है वो ऐड करते हैं, क्या रिएक्शन हो रही है, किस प्रोसेस में हो रही है, कितनी एनर्जी निकल रही है, कई सारी चीज़ें देखते हैं। फिर उसमें क्या होता है, इस सिंटिलेटर होता है, सिंटिलेटर होता है, बेंजीन सैंपल होता है, उसको ऐड किया जाता है, ठीक है, बेंजीन सैंपल ऐड किया जाता है। बेंजीन सैंपल ऐड करने के बाद उसका लिक्विड सिंटिलेशन होता है। तो ये पूरी प्रोसेस होती है कार्बन डेटिंग की, और बाद में आप, आपको डेट डिटरमाइन हो जाती है कंप्यूटर एनालिसिस के बाद में। तो this is the whole process of carbon dating, ठीक है, क्लियर है चीज। चलिए आगे देखते हैं अगला question, cement is made hard with, cement को सख्त बनाया जाता है किसके द्वारा, डिहाइड्रेशन के द्वारा, hydration and dissociation of water, या डिसोसिएशन ऑफ वाटर, या पॉलीमराइजेशन। किससे सीमेंट को हार्ड बनाया जाता है? Cement is made hard with. जल्दी जल्दी आंसर करते जाइएगा, जल्दी जल्दी हम लोग करते जाएं इसको। करेक्ट आंसर होगा इसका हाइड्रेशन किया जाता है, जलयोजन किया जाता है और डिसोसिएशन ऑफ वाटर होता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी ना ना ना, option B, hydration and the dissociation of water. Cement को हार्ड करने के लिए cement is made hard, B is the correct answer. यहाँ पे ए और जो लोग सी दे रहे हैं, पॉलीमराइजेशन कहां से आ गया बच्चा प्रिंस? पॉलीमराइजेशन क्या होगा? पॉलीमराइजेशन होता है पॉलीमर बनाते हैं। पॉलीमर मतलब जैसे इथाइलिन हो गया, तो इथाइलिन को हम लोग क्या करते हैं, छोटे छोटे पार्ट को कई पार्ट में जोड़ देते हैं, मतलब एक मोनोमर को ऐड करके हम कई सारे ब्रांच में ऐड करते हैं, जैसे बनता है पॉलीमर। या इथाइलिन से पॉलीथीन हम लोग यूज करते हैं ना, बोलते हैं पॉलीथीन दे दो, पॉलीथीन दे दो, तो पॉली इथाइलिन, पॉली का मतलब होता है एन नंबर ऑफ टर्म्स, तो उसमें आपका यूज होगा पॉलीमराइजेशन, ठीक है, यहां पर नहीं यूज होगा, यहां पे हाइड्रेशन और डिसोसिएशन ऑफ वाटर। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर कि केमिकल कंपोजिशन क्या होती है किसी भी सीमेंट की। एक क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, आगे आपसे पूछा भी जा सकता है। सबसे पहले आप बात करेंगे कि सीमेंट की जो कंपोजिशन है उसमें क्या-क्या मिलाते हैं, उसको मिलाने के बाद सीमेंट बनता है। पहली बात, लाइम स्टोन यूज होता है। पहले के जमाने में जो बिल्डिंगें बना करती थी ब्रिटिशर्स के टाइम में, या मान लीजिए मुगल्स के टाइम में, या किसी भी राजा के टाइम में, तो वहां पर लाइम स्टोन यूज हुआ होता था। क्ले होती थी, जो मिट्टी होती थी, सेल एक तरीके से वो यूज होती थी। आयरन ऑक्साइड और सिलिका सैंड तो बाद में उन्होंने ऐड किया, तो उस टाइम पे चूना पत्थर और आपका कोयला वगैरह से पीस के बहुत सारी चीजें मिलाई जाती थी, जिससे पुरानी बिल्डिंगें बनी हुई हैं। उसी बेसिक कॉन्सेप्ट पे ही सीमेंट को बनाया गया है इंडस्ट्री में कि बना बनाया मटेरियल आपको तैयार मिल जाए, कई जगह से चीजें लाके आपको ऐड ना करनी पड़े। जिसमें आपका सी ओ सी थ्री होता है, जिसको बोलते हैं लाइम स्टोन। सेकेंड आपका बनेगा S I O two dot A L two O three, फिर आपका F U two O three जिसको आयरन ऑक्साइड बोलते हैं, और S I O two silica sand बोलते हैं। ये चारों चीजें मिलती हैं। एक क्लीन आपका एक तरीके से मशीन होती है, यहाँ पर रोटेट वगैरह करती हैं 1450 डिग्री सेल्सियस के आसपास। उसमें मिलाने के बाद इसमें आपका ये कंपोजिशन मिलता है।
Three C A O dot S I O two, two C A O dot S I O two, three C A O dot A L two O three, four C A O dot A L two O three या F E two O three, ठीक है। इसको मिलाने के बाद ये पूरा कंपोजिशन कहलाता है इसका gypsum plus clinker, C A O plus S O three dot two H two O, और ये आपका आखिरी में सीमेंट आपका निकल आता है। तो मेनली सवाल पूछा जाता है कंपोजिशन से, आपको ऑप्शन दे देंगे, यहाँ पे पूछेंगे कि इनमें से कौन सी कंपोजिशन है जिससे सीमेंट बनाया जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। What happens when a chemical bond is formed? Chemical bond या जबकि कोई केमिकल बॉन्ड बनेगा तब क्या होगा? Energy is always absorbed, energy release, ठीक है, या मान लीजिए अवशोषित तुलना में अधिक ऊर्जा निकलती है, ऊर्जा ना तो जारी होती है ना ही अवशोषित होती है, मतलब ऊर्जा बनती रही है, बनती भी नहीं है, देनी भी नहीं पड़ती है। तो जब कभी भी केमिकल बॉन्ड फॉर्म होगा तो क्या होगा, हमको एनर्जी देनी पड़ेगी। तो एनर्जी इज ऑलवेज अब्जॉर्ब, तो A is the correct answer. Release नहीं होगी बेटा, केमिकल बॉन्ड फॉर्म होने की बात हो रही है, जब केमिकल बॉन्ड बन रहा है तो जब केमिकल बॉन्ड बनेगा तब एनर्जी एब्जॉर्ब होगी, एनर्जी हमको देनी पड़ेगी। बोलो आई बात समझ में? लेकिन जब केमिकल बॉन्ड टूटेगा तब एनर्जी रिलीज होगी, तो ये बात आप लोग हमेशा याद रखेंगे। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which among the following is a carbohydrate? निम्नलिखित में से कौन एक कार्बोहाइड्रेट है? ये बड़ा आसान सवाल है, एसएससी सेक्शन ऑफिसर में पूछा गया 1997 में। Which among the following is a carbohydrate? Nylon, cane sugar, turpentine या तारपीन जिसको बोलते हैं, हाइड्रोजन परऑक्साइड, इनमें से कार्बोहाइड्रेट कौन है? तो जितनी भी मीठी चीजें होती है ना, मीठी चीजें हो गई, आलू हो गया, उनमें क्या होगा, कार्बोहाइड्रेट होता है। तो यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है हमको, केन शुगर, गन्ना बोलते हैं, गन्ने की जो चीनी होती है, इसमें आपका पाया जाएगा carbohydrate. So B is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following state maximum iron ore is found? कौन सी आयरन की स्टेट में सबसे ज्यादा लौह अयस्क पाया जाएगा? ये और से कई सारी, F C O three, F E two O three, F E three O four या आपका F E S two. B answer आ रहा है F E two O three. इसमें बेटा मैं, मैं जैसे आपको फिजिक्स में कराया 300 सवाल, इसी तरीके से केमिस्ट्री में भी आपको मैं 300 सवाल कराऊंगा, 100 100 100 तीन दिन में। इसके बाद 400 क्वेश्चन आपको बायो में कराऊंगा। इसी तरीके से आपके <clears throat> जो 1000 क्वेश्चन होंगे वो कंप्लीट होंगे, ठीक है, समझ गए चीज? चलो F E two, F E, F E two C O three, F E two O three होता है, करेक्ट आंसर हो जाएगा B, F E two O three. बहुत बढ़िया, B is the correct answer. अच्छा कोई मुझे बताएगा इसको बोलते क्या है, इसका नाम क्या है, एफ ई टू ओ थ्री का नाम क्या है? इसको बोलते हैं हेमेटाइट। क्या बोलते हैं? हेमेटाइट। और जो F E C O three होता है इसका कोई नाम बताएगा मुझे, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं सेडेराइट।
और F E three O four को कोई नाम बताया, क्या बोलते हैं इसको? बोलते हैं मैग्नेटाइट। तो मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, सिडेराइट, ये हो गया आपका कौन सा? मैग्नेटाइट। और F E S two, F E S two को बोलते हैं बेटा, इसको कुछ नहीं, F E two O three और एक नोट कर लीजिएगा, जिसको बोलते हैं जियो, जियोथाइट, F E, F E O O H का होल ट्वाइस, ठीक है। मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, सिडेराइट, ये तीन कंपोजिशन है आपका। इसमें आपका मैग्नेटाइट जो है ना, वहां पे आपको मिलेगा ये चीज सबसे ज्यादा आयरन। चलो आगे बढ़े। So the next question is all the four quantum numbers of two electrons in an atom are not the same, it is the law of. एक परमाणु में दो इलेक्ट्रॉनों की सभी चार क्वांटम संख्याएं समान नहीं होती हैं, यह कानून किसका है? तो this is the Pauli's exclusion principles, जिसमें इन्होंने ये बोला हुआ है कि जितने भी फोर स्टेट होती हैं, क्वांटम स्टेट होती हैं, एन, एल और एम एल, एन, एल और एम एल, ये आपका क्या हो सकती हैं, सेम हो सकती हैं, एन, एल, एम एल। मतलब जो स्पिन मोमेंटम होता है इलेक्ट्रॉन्स का, वो क्या रहेगा आपका, अपोजिट रहेगा, वो सेम नहीं रहेगा, ठीक है। जिसको बोला गया उन्होंने half integer spin, half integer spin, ये आपका सेम नहीं रहेगा। अभी ठीक हो गया आप लोगों का, बफरिंग ठीक हो गई होगी, फटाफट आ जाइएगा। इतना जल्दी लोग भागते हैं, लोग समझ में नहीं आता कि बफरिंग मतलब होता है एक टेक्निकल ग्लिच होती है और मुश्किल से दस बीस सेकंड या तीस सेकंड तक ये एडजस्ट करती है, लेकिन पेशेंस की बहुत कमी है। बच्चे मतलब एकदम से ऐसा लगता है कि एकदम से अब क्लास गई अब नहीं होगी और सब भाग जाते हैं, ठीक है, ये चीज़ें होती हैं, कोई बात नहीं। आगे देखते हैं अगला question. Commercial nitric acid is coloured because it contains dissolve. जो कमर्शियल आपका नाइट्रिक एसिड होता है ये कलर्ड होता है, एक तरीके से इसमें ब्राउन कलर का होता है। ये किसकी वजह से होता है? ऑक्सीजन की वजह से, नाइट्रस ऑक्साइड ऑक्साइड की वजह से, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की वजह से, या आपका कलर्ड इंप्योरिटी की वजह से, रंगीन अशुद्धियों की वजह से, किसकी वजह से? जल्दी से बताइए। कोई बात नहीं, भागने का बहाना चाहिए। सादाब, सादाब खान आप सही बोल रहे हैं, लेकिन बच्चा सिलेक्शन सबका नहीं होता है। मैं फिर बोल रहा हूँ, फिर मैं रिपीट करता हूँ, हर क्लास में बोलता हूँ, सब लोगों को ये, ये चीज़ मान लेनी चाहिए कि सिलेक्शन सबका नहीं होता है। सिलेक्शन उसी को होता है जो कंटिन्यूटी रखता है और थोड़ा उसमें पेशेंस होता है और मेहनत रोज करता है, ठीक है, उसका सिलेक्शन होता है। तो आप लोग सिलेक्शन लेने के लिए बच्चा मेहनत करो। मैं चाहता हूँ जितने भी लोग आप क्लास देखते हो सबका सिलेक्शन हो बहुत ही जल्द एक साल के अंदर, क्योंकि ये साल आपकी जो आने वाली है ना, अगर सब कुछ अच्छा रहा, कोविड वगैरह फिर से नहीं लगा, लॉकडाउन नहीं हुआ, तो बहुत सारे एग्जाम्स आपके होने वाले हैं और एग्जाम्स की वैकेंसी भी निकलने वाली है। उस चीज़ को आप बर्बाद मत करिए, ठीक है।
Correct nitrogen, nitrogen dioxide, nitrogen dioxide होती है जिसकी वजह से NO2 की वजह से इसका ब्राउन कलर होता है। इसमें किया जाता है कि ड्राई एयर के बबलिंग, बबलिंग मतलब समझो बबल्स डाले जाते हैं ड्राई एयर के कमर्शियल नाइट्रिक एसिड के अंदर। उसके बाद ये क्या हो जाता है, इसका कलर हो जाता है ब्राउन। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा nitrogen dioxide, C is the correct answer, C is the correct answer. ठीक है, ये इंडस्ट्रियल प्रोसेस होते हैं। अभी तक आपने देखा कि इंडस्ट्रियल प्रोसेस पर या बेसिक यूज में या डेली यूज में जो चीजें केमिस्ट्री यूज हो रही है ना, क्वेश्चन आपके वहीं से पूछे जाएंगे। तो ये आपका किससे हो गया, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। ठीक है, चलो आगे बढ़े। वॉइस लो है, वॉइस तो बेटा ठीक है, एयरफोन लगा के अपना जो माइक है मतलब एयरफोन में आपको तेज कर लीजिए, मैं थोड़ा ऊपर कर लेता हूँ। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, fertilisers having high nitrogen content is, उच्च नाइट्रोजन युक्त उर्वरक हैं urea, ammonium sulphate, ammonium nitrate या कैल्शियम साइट्रेट। इसमें पूछा गया है कि नाइट्रोजन की जो जो कंटेंट है, नाइट्रोजन का कंटेंट या नाइट्रोजन कैपेसिटी सबसे ज्यादा किसमें है, urea, ammonium sulphate, ammonium nitrate या कैल्शियम, कैल्शियम साइट्रेट, इनमें से किसमें? ठीक है, इसमें क्या होता है कि हाई नाइट्रोजन कंटेंट होता है, यह बात आप याद रखिएगा, हाई नाइट्रोजन कंटेंट होता है, हाई नाइट्रोजन कंटेंट, और ये लगभग रहता है 33% से लेकर 34% तक, ये 33% 34% ये हाई नाइट्रोजन कंटेंट होता है। बाकी फास्फोरस और पोटेशियम का कंटेंट यहाँ पे क्या रहता है, लो रहता है, बहुत ही लो रहता है। नाइट्रोजन कंटेंट ज्यादा रहता है किसमें? इतनी हिंट दे दी मैंने आपको, इस हिंट के बाद आपको बताना पड़ेगा इसका करेक्ट आंसर। तो करेक्ट आंसर है अमोनियम नाइट्रेट। अमोनियम नाइट्रेट में जो नाइट्रोजन की कैपेसिटी है, नाइट्रोजन कंटेंट हाई रहता है 33% टू 34% के आसपास, लेकिन फास्फोरस और पोटेशियम क्या रहता है, कम रहता है। सो करेक्ट आंसर होगा इसका ammonium nitrate, C is the correct answer. चलो C is the correct answer. आगे देखते हैं, where does the oxygen that, अभी सही हो गया, चलो आगे बढ़ते हैं यार। ऑक्सीजन जो होती है हमें जिंदा रखती है, वो कहाँ से मिलती है? ऑप्शन से बताना। वैसे तो आप लोग बोलेंगे सर हवा से मिलती है, हवा जो हम सांस लेते हैं उससे ऑक्सीजन मिलती है, बट यहाँ पे आपको ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना है। तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आपका आंसर होना चाहिए क्या, डी। जो जल होता है, जो वाटर होता है, इससे जो ऑक्सीजन होगी वो हमें जिंदा रखती है, ना कि CO2 से ऑक्सीजन मिलेगी या कार्बोनेट्स होते हैं उनसे ऑक्सीजन या ऑक्साइड मिनरल्स होते हैं, इनकी ऑक्सीजन हमारे काम में नहीं आती है जिंदा रहने के लिए। पानी की ऑक्सीजन है ये काम में आती है, पानी जैसे हम पीते भी हैं, कई सारे ऐसे एनिमल्स हैं जो पानी के अंदर रहते हैं, तो पानी की oxygen is the correct answer, so D is the correct answer यहाँ पर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ा जाए।
बहुत अच्छे। इसी तरीके के क्वेश्चन आप लोग करते जाइए, रिवीजन होता जाएगा और इसमें से कुछ क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में डायरेक्टली भी आ सकते हैं, क्योंकि SSC रिपीट करता है क्वेश्चंस बहुत ज्यादा। The gas used for artificial fruit ripening of green fruit is, जो हरे फल होते हैं आजकल जो पहले ही तोड़ दिए जाते हैं, पकने का वेट नहीं होता है, तो उनको पकाने के लिए किस चीज का यूज किया जाता है? केमिकल होता है, उसका यूज किया जाता है। ऑप्शन आपके सामने है इथाइलिन, एसिटिलीन, इथेन, मीथेन, इनमें से किसका? जल्दी से बताइए। ठीक है, ये क्वेश्चन जो है ना आपका, मैं बता दूं आप लोगों को, आप लोगों ने अभी शायद इतने एग्जाम नहीं दिए होंगे, मैंने दे रखे हैं कई सारे एग्जाम। ये question SSC, even PCS, lower PCS, जहां जहां मैंने प्रीवियस ईयर पेपर लगाए हैं जिस जिस एग्जाम के, ये क्वेश्चन वहां पे पाया गया है कि जो पके हुए जो फ्रूट पकाए जाते हैं वो किसकी हेल्प से पकाए जाते हैं। सो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ethylene is the correct answer. तो A is the correct answer, ethylene. Clear है चीज? चलिए, अभी बफर नहीं हो रहा, अभी बेटा सही है, अभी तो बफर नहीं हो रहा है। इथेन, इथेन, इथेन से इथेन नहीं होगा, इथाइलिन होता है। Ethylene is the correct answer, not ethane, ethylene. Ethane अलग होगा, इथेन अलग होता है। देखो मैं बता दूं आपको, एक एन होता है एन, एक एन होता है, एक ईन होता है और एक आइन होता है। सिंगल बॉन्ड होगा वो एन होगा, डबल बॉन्ड होगा वो ईन होगा, और जो ट्रिपल बॉन्ड होंगे वो आइन होंगे। जैसे आपका क्या, मैं एक एग्जांपल लेता हूं मेथेन का, जैसे आपका इथेन का ले लेता हूं। जैसे इथेन जो होगा ना, इथेन में क्या सी और सी जो दो बॉन्ड होंगे, कार्बन की वैलेंसी क्या होती है, चार होती है, तो एक यहाँ अटैच हो गया H H H H H और एच, ये हो गया आपका इथेन। लेकिन अब क्या करेंगे, यहाँ से ये हाइड्रोजन यहाँ से गायब कर देंगे, फिर आपके डबल बॉन्ड आ जाएगा सी डबल बॉन्ड सी, और यहाँ से आपका हाइड्रोजन जुड़ जाएगा, ये बन जाएगा आपका इथीन। ठीक है, अब यहाँ से क्या हुआ, डबल बॉन्ड बन रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब ट्रिपल बॉन्ड बनेगा तो बनेगा इथाई, इथाइलिन। ठीक है, इथाइन आपको बनेगा सी ट्रिपल बॉन्ड सी, और यहाँ पे एक हाइड्रोजन और यहाँ पे एक हाइड्रोजन, तो ट्रिपल बॉन्ड होगा वहां पे आइन होगा, डबल बॉन्ड होगा वहां पे इन होगा, सिंगल बॉन्ड होगा वहां पर एन होगा। क्लियर है चीज? चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। The three element most needed in common fertilizers are, सामान्य उर्वरकों में सर्वाधिक आवश्यक तीन तत्व कौन से हैं? उर्वरक यानी कि जो फर्टिलाइजर्स हम लोग यूज करते हैं उन फर्टिलाइजर्स में कौन कौन सी चीजें पाई जाती हैं। आपके सामने चार ऑप्शन दे रखे हैं। आपके सामने ऑप्शंस क्या है, sulphur, phosphorus and sodium, nitrogen, potassium and the phosphorus, phosphorus, sodium and the nitrogen and the calcium, phosphorus and the potassium. इनमें से कौन सा, जल्दी से बताइए। अभी अभी मैं आपको इसका जवाब दे चुका हूं, दो क्वेश्चन पहले ही मैंने बताया था। नाइट्रोजन के साथ साथ में पोटेशियम होता है और फास्फोरस होता है। पोटेशियम मतलब के से डिनोट करते हैं, फास्फोरस को पी से डिनोट करते हैं, नाइट्रोजन को एन से डिनोट करते हैं। तो एन के पी इन दोनों का कंपोजिशन ही होता है जिसको बोलते हैं हम लोग फर्टिलाइजर्स। तो correct answer is B, B is the correct answer. Just अभी बताया था आप लोगों को, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। चलो आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर, which one of the following metals pollutes the air of a city having large number of automobiles. जो जितने भी लार्ज नंबर ऑफ ऑटोमोबाइल्स होंगे उस जगह पर सबसे ज्यादा जो मेटल पॉल्यूट करेगा एयर को वो कौन सा है? कैडमियम, क्रोमियम, लेड या कॉपर, इनमें से कौन सा? सोच समझ के आंसर दीजिएगा, ये सवाल थोड़ा कंफ्यूज करने वाला है क्योंकि गूगल्स में आपको एक दो आंसर अलग अलग आंसर मिलेंगे इसके, तो इसका आंसर एकदम सोच समझ के दीजिएगा। कैडमियम, क्रोमियम, लेड या कॉपर, जल्दी से बताइए। निधि बेटा एक बार रिफ्रेश कर लो, चल जाएगी आपकी class. C is the correct answer, lead होता है, लेड इसका आंसर करेक्ट होगा। आप लोगों को यकीन नहीं होगा कि जब अभी लेड तो अभी 98% रिडक्शन हो चुका है लेड के यूजेज में। पहले जो ऑटोमोबाइल्स होते थे इसमें लेड बहुत निकलता था, अभी तो 98% रिड्यूस किया है हम लोगों ने, 98% रिड्यूस किया है। लेकिन पहले क्या होता था कि जो बैटरीज वगैरह लगती है ना आपके व्हीकल्स वगैरह में, बैटरीज वहां पे लेड यूज होता है, बैटरीज आपकी लगती थी ऑटोमोबाइल्स में, तो उनके थ्रू क्या होता था, लेड जो कंपोनेंट क्या होता था पॉल्यूशन, पॉल्यूशन, पॉल्यूशन बहुत करता था। और आपको बिलीव नहीं होगा जितनी कारें चलती हैं ना आपकी रोड पर, करीब करीब 2.8 मिलियन टन, ये बहुत बड़ी मात्रा होती है, इतना लेड यूज होता है आपकी जितनी बैटरीज आपकी लगी हुई हैं आपकी ऑटोमोबाइल्स के अंदर, उनके अंदर, ठीक है। तो सबसे ज्यादा क्या इफेक्ट करेगा, लेड जो होता है, ठीक है, लार्ज नंबर ऑफ ऑटोमोबाइल्स। तो C is the correct answer. पुरानी डीटी, डीटीसी बस में, हाँ जो पुरानी बसें आती थी उसमें आपका यूज होता था, अब तो बहुत ज़्यादा कम कर दिया गया। इतने सारा जो लोग हैं आपका वो मतलब एनवायरनमेंट के लिए बहुत ज़्यादा चिंतित हो गए हैं, कई सारी जो मीटिंग्स हैं वो होने लगी हैं, कॉन्फ्रेंसेस होने लगी हैं, कई सारे ग्रुप्स बन चुके हैं जो आपका कार्बन एमिशन को रोक रहे हैं, ठीक है, या लेड एमिशन को रोक रहे हैं, ऐसी चीज़ों का यूज कर रहे हैं, उनको बढ़ावा दे रहे हैं कि जिससे पोल्यूशन ना हो, ग्लोबल वार्मिंग ना हो, टेम्परेचर ना बढ़े, तो इन चीज़ों की कटौती करनी पड़ेगी। और डेवलपिंग कंट्री और डेवलप्ड कंट्री दो आपके ऑप्शंस आते हैं। तो डेवलप्ड कंट्री जो जितनी भी डेवलप्ड कंट्री हैं लाइक यूएसए, रशिया वगैरह, इनमें आपका एकदम से रिस्ट्रिक्शन दे दिए गए हैं कि आप बहुत ज़्यादा कार्बन वाली चीज़ें आपका यूज नहीं करेंगे जिससे पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो। लेकिन जो डेवलपिंग कंट्री है उन्हें थोड़ी सी राहत मिली है, 5-10 साल की इनको राहत मिली है, अलग अलग कैटेगरी में बांटे गए हैं लोग, उस वजह से इनको एक राहत दी गई है कि इतने टाइम तक आप यूज कर लीजिए, लेकिन इसके बाद आपको यूज नहीं करना है। तो आप लोग देख रहे होंगे आजकल लोग कोयले वगैरह से एनर्जी जो प्रोड्यूस हो रही है उस पर नहीं जा रहे हैं, लोग न्यूक्लियर एनर्जी की तरफ भाग रहे हैं, रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी की तरफ भाग रहे हैं, पवन चक्की लगा रहे हैं, सोलर सिस्टम इंक्रीज करवा रहे हैं। तो इस तरीके की चीज़ें बढ़ रही हैं ताकि जो कार्बन एमिशन हो वो बहुत ज़्यादा ना हो और हमारा एनवायरमेंट जो सुरक्षित रहे, ग्लोबल वार्मिंग ना बढ़े, इसलिए, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर C is the correct answer. चलिए आगे बढ़ा जाए। हाइड्रोजन फ्यूल बेस्ट है, ऋतिक गुप्ता आप सही बोल रहे हैं, लेकिन हाइड्रोजन बनाने में कॉस्ट बहुत आएगी, बहुत ज्यादा कॉस्टली है हाइड्रोजन फ्यूल, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर, what is the chemical name for baking soda? Baking soda का रासायनिक नाम क्या है? Sodium carbonate, sodium bicarbonate, sodium nitrite या सोडियम नाइट्रेट। ये आपको बेकिंग सोडा वाला जो सवाल है ना, ये भी कम से कम कुछ नहीं तो 100 बार तो पूछा गया होगा पिछले 30 सालों में, जब से गवर्नमेंट जॉब चल रहे हैं तब से। बेकिंग सोडा जो हम लोग डालते हैं, छोला वगैरह उबालते हैं उसमें डाल देते हैं, भटूरे बनाते हैं तो उसमें डाल देते हैं, कई तरह के कुकीज बनाते हैं कुकीज में डाल देते हैं। तो बेकिंग सोडा काम होता है कि उसको थोड़ा सा सॉफ्ट कर देता है, जल्दी पका देता है baking soda. So what is the formula? Sodium bicarbonate, sodium bicarbonate आपका आंसर आ रहा है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा sodium bicarbonate, Na2CO3, sodium bicarbonate. तो this is the sodium bicarbonate. ठीक है, चलिए आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन, आप लोग चाहे ना, आप लोग चाहे ना तो अपने नंबरिंग भी कर सकते हैं। आप लोग एक से लेकर 100 तक आप, आप नंबरिंग कर लिया करिए, और जो करेक्ट होता जाया करे उसमें आप 2 नंबर लिखते जाया करिए, और जो आपका गलत होता है उसमें आपका 0.5 से नेगेटिव मार्किंग करते जाइएगा। इसमें आपको एक आइडिया लग जाएगा कि 100 क्वेश्चन में आपके या 200 नंबर में कितने नंबर आ रहे हैं। तो इसको आप लोग ऐसे भी कर सकते हैं, एक पे, पेपर लेके बैठा करिए आप लोग। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला question, an atomic pile is used for, परमाणु ढेर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? एक्सरे प्रोड्यूस करने के लिए, कंडक्टिंग न्यूक्लियर फिजन या फ्यूजन या एक्सेलरेटिंग एटम्स, इनमें किसके लिए यूज किया जाता है एटॉमिक पाइल? एटॉमिक पाइल एक तरीके से परमाणु ढेर होता है, परमाणु ढेर बोलते हैं एटॉमिक पाइल्स को। जल्दी से बताइए एटॉमिक पाइल। प्रिंस का आंसर डी आया है, फरमान का आंसर बी आया हुआ है। ठीक है, देखो बच्चा, जितने भी आपका न्यूक्लियर जो रिएक्शंस होती हैं, पहली बात आपका जो रिएक्टर्स वगैरह में जो जो रिएक्शंस हो रही हैं उसको फिजन बोलते हैं। सन के अंदर जो हो रहा है उसको फ्यूजन बोलते हैं, हम लोग भी पढ़ चुके हैं फिजिक्स में। तो जहां जहां पर न्यूक्लियर फिजन रिएक्शन होंगी वहां पर एटॉमिक पाइल की जरूरत पड़ती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका B, conducting nuclear fission, B is the correct answer. ठीक है, ऐसे इसको याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following gases is present under presence in the soft drinks? Soft drink या जो हम लोग पीते हैं उसमें कौन सी गैस भरी होती है? तो एक प्रेशर के साथ में गैस भरी जाती है। आप लोग कभी नोटिस करेंगे कि बोतल जब दबाते हैं हम लोग तो बोतल वो बहुत ज्यादा टाइट रहती है, लेकिन जैसे हम खोल देते हैं तो उसमें से गैस निकल जाती है। वो उस गैस, वो कौन सी गैस है जो कोल्ड ड्रिंक को बहुत ज्यादा आप जब अगर वो गैस नहीं होगी तो कोल्ड ड्रिंक आपको ऐसा लगेगा जैसे आप शरबत पी रहे हैं। जो सोडा में जो चरपराहट जैसी चीज होती है ना, सोडा में जो एकदम गले में लगता है ना, वो चीज नहीं लगेगी। तो वो कौन सी गैस है? Carbon dioxide, CO2 is the correct answer. तो उसमें carbon dioxide under the high pressure बढ़ी जाती है उसमें जितनी भी आपकी कोल्ड ड्रिंक की बोतल होती है। अगर मान लीजिए कोल्ड ड्रिंक अगर लीक हो गई, उसमें से वो गैस निकल गई, तो वो कोल्ड ड्रिंक क्या हो जाती है, खराब हो जाती है, वो पीने में आपको अच्छी नहीं लगेगी। तो जब भी कभी बोतल लिया करिए एक बार दबा के देख लिया करिए, बोतल अगर टाइट है, लूज नहीं है, बोतल अगर दब नहीं रही है, दैट मीन्स उसमें CO2 प्रेजेंट है, कोल्ड ड्रिंक अभी अच्छी होगी। लेकिन अगर कोई भी आपको बोतल देता है प्लास्टिक बोतल और दब रही है ऐसे करके, तो समझ जाइएगा उसकी गैस निकल चुकी है और इसमें लीक हो चुकी है गैस, अब ये कोल्ड ड्रिंक पीने में आपको अच्छी नहीं लगेगी। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं।
The substance which does not expand on going from liquid state to solid state. ऐसा कौन सा सब्सटेंस है इनमें जिसमें हम लिक्विड से अगर सॉलिड में कन्वर्ट करेंगे तो उसका एक्सपेंशन नहीं होगा, ठीक है। वाटर, कास्ट आयरन, एल्युमिनियम या टाइप मेटल, जल्दी से बताइए। वाटर, वाटर अगर हम मान लीजिए, मान लीजिए क्या करते हैं, लिक्विड से सॉलिड में कन्वर्ट करते हैं, मतलब पानी से बर्फ बनाते हैं, तो भी इसका क्या होगा, एक्सपेंशन होगा, वॉल्यूम बढ़ेगा। तो वाटर तो हम यहाँ से कट कर देते हैं, वाटर यहाँ से कट कर देते हैं। इसके बाद जितना भी कास्ट आयरन होता है इसको भी अगर हम पिघलाएंगे, पिघलाने के बाद इसको सॉलिड मिलाएंगे तो इसका भी क्या होगा, एक्सपेंशन होगा। इसी तरीके से एल्युमिनियम में होता है, इसमें भी आपका एक्सपेंशन होगा। लेकिन टाइप मेटल होता है, इसमें किसी भी तरीके का एक्सपेंशन नहीं होता है, ठीक है। लिक्विड से आपको सॉलिड में अगर कन्वर्ट कर रहे हैं तो। लेकिन सवाल ये उठता है कि टाइप मेटल होता क्या है। टाइप मेटल एक तरीके का एलॉय है। क्या है? एलॉय। एलॉय मतलब इसको बोलते हैं मिश्र धातु। मिश्र धातु कई तरीके के धातुओं को बना के मिलाई जाती है, उसको बोलते हैं हम लोग मिश्र धातु। और ये बनी हुई है लेड, इसका जो कंपोजिशन है वो है लेड, टिन और एंटीमनी। एंटीमनी, ये तीन इसके कंपोजिशन है, इसको मिला के बनता है एक अलॉय जिसको बोलते हैं हम लोग type metal. Okay, so this is the correct answer. Type metal एक मिक्स मेटल, एक अलॉय है जो बनाया जाता है लेड, टिन और एंटीमनी को मिला के, इसका एक्सपेंशन नहीं होता है, ठीक है। भवानी शंकर बॉय ने बोला है ओ बाइक व्हील, बाइक व्हील वगैरह में यूज होता है। भवानी बहुत बढ़िया। चलो आगे देखते हैं इसको। अगला question, the radioactive element used in heart pacemakers. Heart जो पेसमेकर बनते हैं, जब आपका मशीन लगाई जाती है, दिल जब नहीं धड़कता है, तो उसमें कौन सा रेडियो एक्टिव तत्व यूज किया जाता है? यूरेनियम, ड्यूटेरियम, प्लूटोनियम या रेडियम, इनमें से कौन सा? देखते हैं इसका कौन आंसर सही देता है। किसने आयरन मैन मूवी बहुत अच्छे से देखी है, क्योंकि आयरन मैन में ये वर्ड यूज किया जाता है एक बार कि जो पेस मेकर बनता है उसके जब, जो टोनी स्टार्क होता है उसके हार्ट के पास में जो बुलेट्स के लेड, लेड वगैरह जब चले जाते हैं तो एक पेस मेकर लगाया जाता है उसके हार्ट के पास में उसको बीट करने के लिए। उसमें किस चीज़ का यूज करता है वो? यूरेनियम नहीं होगा बेटा, uranium is not the correct answer. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका plutonium. Plutonium is the correct answer, C is the correct answer, plutonium, plutonium is the correct answer, ठीक है। तो P two, P two three eight, plutonium two three eight ये यूज होता है आपका हार्ट पेसमेकर्स में, यूरेनियम यूज नहीं होता है। कई जगह आप लोग पढ़ेंगे, आप लोग गूगल करेंगे ना तो गूगल सबसे पहले आपको आंसर देगा यूरेनियम, बट यूरेनियम नहीं होता है। सही से उसको पढ़ेंगे ना वो आपको देगा प्लूटोनियम। कई जगह तो साइट्स पे आप लोगों ने अगर पढ़ा होगा तो वहां पर आंसर करेक्ट दे रखा है ए यूरेनियम, लेकिन एक्सप्लेनेशन में दे रखा है प्लूटोनियम। तो ये भी चीजें आपको देखने को मिलेंगी वहां पर, ठीक है। तो करेक्ट आंसर होगा प्लूटोनियम, पी टू थर्टी एट। इसको आप नोट कर लीजिएगा, कई जगह पर, कई बुक्स में, कई जगह नेट पे भी आप सर्च करेंगे तो यूरेनियम कई लोगों ने बोला हुआ है, लेकिन और रिसर्च करके अगर आप पढ़ेंगे उसको तो करेक्ट आंसर होगा इसका प्लूटोनियम, पी टू थ्री एट। चलिए, हिडिंबा का, हिडिंबा का पति बकासुर, बहुत बढ़िया नाम है आपका। चलिए अच्छी बात है, अपना असली नाम रखिए बच्चा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, the element which is commonly used in nuclear for producing electricity by nuclear fission. Nuclear fission के प्रोसेस से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है, उस इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने में कौन सा एलिमेंट यूज होता है? रेडियम, प्लूटोनियम, यूरेनियम या ड्यूटीरियम? जल्दी से बताइए। The element which is commonly used in nuclear for producing electricity by nuclear fission, तो यूरेनियम यूज होता है इसमें, करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका C, uranium is the correct answer. ठीक है, यूरेनियम। अब आप लोग कई लोग ये सोचते होंगे कि यूरेनियम से कैसे बिजली बनती है, तो बेटा यूरेनियम से ना डायरेक्ट बिजली नहीं बनती है। ऐसा नहीं होता कि यूरेनियम का हमने रिएक्शन करा दी उसकी एनर्जी से डायरेक्ट बिजली ले रहे हैं। होता क्या है, इस यूरेनियम की जो रिएक्शन होती है इसको क्या होता है, इसमें एनर्जी निकलती है। क्या निकलती है? एनर्जी निकलती है। और ये एनर्जी क्या होती है? हीट होती है। इस हीट के थ्रू क्या होता है कि जो पानी होता है, वाटर होता है, ये स्टीम में कन्वर्ट होता है और इस स्टीम से क्या चलती है? टरबाइन चलती है। इस स्टीम से चलती है टरबाइन, और यही टरबाइन प्रोड्यूस करती है क्या? इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है, डायरेक्टली आपका न्यूक्लियर से, यूरेनियम से नहीं निकलती लाइट, यूरेनियम से हीट निकलती है, एनर्जी निकलती है। उस एनर्जी को यूज करते हैं लोग पानी को स्टीम बनाने के लिए, और उस स्टीम का, स्टीम का यूज करते हैं टरबाइन को चलाने के लिए। टरबाइन चलेगी तो आपका क्या बनेगी? इलेक्ट्रिसिटी बनेगी। So this is the process of, of generating the electricity from the uranium. पहली चीज तो ये, ये आप ये नोट कर लीजिए यहाँ पर, ठीक है। चलो अब यहाँ पे यूरेनियम आया, दूसरी बात आई है ड्यूटेरियम आया। ड्यूटेरियम बोलते हैं हैवी वाटर, एच टू ओ टू इसका होता है, H two O two heavy water. ये भी आपका यूज होता है कहां पर? न्यूक्लियर प्लांट्स के अंदर, ठीक है। उस प्लांट को क्या करने के लिए, टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए इसका ड्यूटेरियम का यूज किया जाता है, जिसको बोलते हैं हम लोग हैवी वाटर। तो ये दोनों चीजें आप लोग याद रखेंगे। यूरेनियम कहाँ यूज हो रहा है? बिजली बनाने में। ड्यूटेरियम हैवी वाटर होता है। प्लूटोनियम क्या होता है? प्लूटोनियम पेस मेकर वगैरह जो होते हैं उनको बनाने के काम में आता है। चलो डी टू ओ, ठीक है, उसको बोलते बाद में डी टू ओ ही बोलते हैं, लेकिन इसका असली फॉर्मूला आप देखेंगे ना तो अलग ही होता है। डी टू ओ, डी, डी कोई भी एक आपका एलिमेंट नहीं है। आगे देखते हैं अगला question, table salt gets moist during rainy seasons. जब बरसात होती है तो जो टेबल पे रखा हुआ नमक है वो थोड़ा सा गीला हो जाता है, ऐसा क्यों होता है? अगर आप नमक को खुले में छोड़ देना तो उसमें मॉइस्चर कंटेंट हो जाता है, ऐसा क्यों होता है? किस रीजन से होता है? ये आपके चार ऑप्शन दे रखे हैं। पहला आपका ऑप्शन है यहाँ पर कि सोडियम क्लोराइड हाइग्रोस्कोपिक है, या सोडियम क्लोराइड इज डेलिक्विसेंट है, sodium chloride contains some quantity of sodium iodide, या sodium chloride contains hygroscopic properties like magnesium chloride. में से क्या आपका करेक्ट आंसर होगा? देख सोच समझ के बताइएगा। सुधांशु, सुधांशु मांत का आया है, Sudhanshu Mato, D option is the correct, बहुत बढ़िया। आ, कई लोगों का ए आ रहा है। बच्चा मैं एक चीज बता दूं आपको कि सोडियम क्लोराइड अगर प्योर रहेगा ना तो वो गीला नहीं होगा, लेकिन उसके साथ साथ में कुछ इंप्योरिटीज होती हैं जो आप क्या करती हैं, पानी जो होता है ना आपका ह्यूमिडिटी में या एयर में जो भी पानी होता है उसको एब्जॉर्ब करती हैं। जैसे आपका मैग्नीशियम क्लोराइड हो गया, कैल्शियम क्लोराइड हो गया, तो दो टाइप की इंप्योरिटी पाई जाती हैं, magnesium chloride and the calcium chloride. अगर यहाँ पे कैल्शियम क्लोराइड होता तब भी आंसर करेक्ट होता है यहाँ पर। तो magnesium chloride, calcium chloride note कर लीजिए, दो टाइप की इंप्योरिटीज पाई जाती हैं सोडियम क्लोराइड के अंदर में, जिसकी वजह से पानी को वो लोग एब्जॉर्ब करते हैं। सो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे option D is the correct answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़े। संख्या कम है कई लोगों की, साइंस लग रहा है कई लोग पढ़ना नहीं चाहते हैं। चलो आगे देखते हैं। Which of the following is used as a lubricant in heavy machines? निम्नलिखित में से किसका उपयोग भारी मशीनों में स्नेहक के रूप में किया जाता है? स्नेहक मतलब लुब्रिकेंट के रूप में किया जाता है। बॉक्साइट, सल्फर, फास्फोरस या ग्रेफाइट, इनमें से क्या? फास्ट चलना पड़ेगा, ठीक है, फास्ट चलना पड़ेगा। फास्ट चलेंगे फिर बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशन मैं आपको नहीं दे पाऊंगा, फास्ट चलते हैं। इसमें आपका यूज होता है ग्रेफाइट, ग्रेफाइट यूज किया जाता है as a lubricant in the heavy machine, ना कि बॉक्साइट यूज होता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर D is the correct answer. चलो आगे बढ़ते हैं, आप लोग स्पीड में बोले तो स्पीड में बढ़ता हूं मैं आगे। The anode in a dry cell consist of, जो शुष्क सेल होती है उसमें एनोड क्या होता है? कॉपर होती है, जिंक होती है, कैडमियम होती है, ग्रेफाइट होती है। इसमें कौन सी चीज है जो एनोड का काम करती है? दो चीजें होती हैं सेल में, कैथोड होता है, एक एनोड होता है। जल्दी से बताएं। करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा बच्चा जिंक का यूज होता है। जिंक एनोड जैसे एक्ट करती है, क्योंकि इस तरीके आप देख रहे हैं आपका ये आपकी ड्राई सेल है, इसमें जो एनोड का काम करेगी जो जिंक होती है, एक तरीके से जो उसका इनर केस होता है वो जिंक का बना होता है, और कैथोड का काम करती है जो अंदर रॉड पड़ी होती है, जो आप लोग सेल यूज करते हैं ना रिमोट वगैरह में और भी चीजों पे, तो जो बीच में जो रॉड निकलती है ना वो ग्रेफाइट की होती है, तो that is act as cathode, और जो बाहर की उसकी लेयर होती है वो जिंक की होती है, that is act as anode. और बीच में देखा होगा आपने कहीं भी एक मटेरियल भरा होता है जिसको बोलते हैं paste of M N O two, N H four C L and the carbon, ये बीच में मटेरियल भरा होता है, और जो अंदर होता है वो क्या होता है कैथोड ग्रेफाइट का, बाहर होता है एनोड जो कि जिंक का होता है। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, zinc is the correct answer. Which of the following is used to iodize common salt? निम्न में से किसका उपयोग सामान्य सॉल्ट को आयोडीन करने के लिए किया जाता है? जो हम जो हम नमक खाते हैं बोलते हैं ना आयोडीन युक्त है, आयोडाइज्ड है, उसको किस चीज का यूज किया जाता है जिससे वो आयोडीन उसमें मिलाई जाती है? Iodine, potassium iodide, sodium iodide या पोटेशियम आयोडाइड। डायरेक्ट आयोडीन नहीं छिड़कते हैं उसके ऊपर। करेक्ट आंसर होगा यहां पर, करेक्ट आंसर यहां पे होगा आप लोगों का पोटेशियम आयोडेट। पोटेशियम आयोडेट का स्प्रे किया जाता है। किसका स्प्रे किया जाता है? पोटेशियम आयोडेट का। तो इसी से आपकी आयोडीन उस नमक में आ जाती है। तो करेक्ट आंसर होगा option C is the correct answer. जिन्होंने ए लगाया है वो एकदम से गलत है। आगे देखते हैं।
Milk is a colloidal system in which, एक कोलाइडल सोल्यूशन होता है जिसको आप इमल्सल बोलते हैं। इमल्सन को मिल्क जो है ना आपका प्योर सब्सटेंस नहीं है, मिल्क एक तरीके से आपका कोलाइडल सोल्यूशन है, इमल्सन बोलते हैं उसको, सोल्यूशन नहीं बोलते हैं, इमल्सन होता है। वो क्या है? Water is disperse in fat, जो आपका फैट है उसमें पानी मिला हुआ है, या फैट डिस्पर्स इन वाटर, पानी में फैट मिला हुआ है, या fat and water are disperse in each other, या फैट इज डिजोल्व, या क्या है, किस तरीके का सोल्यूशन है। तो ध्यान दीजिएगा, जो मिल्क जो होता है एक तरीके से जो फैट होती है वो वाटर में डिस्पर्स होता है, बसा जो होती है जल में बिखर जाती है, तभी बाद में क्या किया जाता है, उसको मट्ठा वगैरह बना के, दही बना के उसमें से घी निकाला जाता है, फैट निकाला जाता है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर B is the correct answer, D नहीं होगा बच्चा, B is the correct answer. Fat is disperse in water, इसको बोलते हैं इमल्सन, तो B is the correct answer, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। The enzyme that converts glucose to ethyl alcohol is, glucose को इथाइल अल्कोहल में बदलने वाला एंजाइम कौन सा है? इन्वर्टेज, माल्टेज, जाइमेज या डाइस्टेज। ये आपका चार एंजाइम्स हैं, बायोलॉजी में आप लोगों ने पढ़े होंगे। इनमें से ग्लूकोज को इथाइल अल्कोहल में कौन कन्वर्ट करता है? जल्दी से बताएं, जल्दी से बताएं। करेक्ट आंसर है उसका जाइमेज। जाइमेज ना ना ना, इन्वर्टेज नहीं होगा, कई लोगों का आंसर गलत आ रहे हैं। इन्वर्टेज, माल्टेज ये सब कुछ नहीं होगा। Correct answer is zymase. Zymase convert करता है किसको? ग्लूकोज को कन्वर्ट करता है इथाइल अल्कोहल में। फिर आपका आ जाएगा इन्वर्टेज। इन्वर्टेज कन्वर्ट करता है सुक्रोज को, सुक्रोज को कन्वर्ट करेगा किसमें? ग्लूकोज में। क्लियर है चीज? माल्टेज क्या करेगा? माल्टेज करेगा शुगर और स्टार्च को ब्रेक करता है। माल्टेज शुगर और स्टार्च, ये लिख लीजिएगा, आप लोगों के बहुत काम आएंगे। और जो डायस्टेज है वो क्या करता है? स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट करता है। किसमें कन्वर्ट करता है? डायस्टेज स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट करता है, ठीक है। ये पॉइंट आप नोट कर लीजिए चारों। यहां से कोई भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। ये एक्चुअली चार क्वेश्चन है आप लोगों के। कभी पूछ देंगे आपसे कौन सा एंजाइम है जो सुक्रोज को ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है, कौन सा एंजाइम है जो स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट करता है। तो ये सारे पॉइंट आप लोग नोट कर लीजिएगा। हेमंत मैं जल्दी कर रहा हूं बेटा, जल्दी कर रहा हूं। अब सारी चीजें अगर मैं कुछ चीजें बता के आगे बढ़ जाऊंगा तो वो भी गलत होगा, ठीक है। कोशिश करूंगा कि छह बजे तक खत्म हो जाए क्वेश्चन। कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो टाइम नहीं लेंगे, बाकी क्वेश्चन आपके टाइम लेते हैं। Silk fibre is chemically is, silk fibre क्या है? कार्बोहाइड्रेट है, फैट है, प्रोटीन है, सेलुलोज है। तो ये एक तरीके का प्रोटीन होती है सिल्क फाइबर, जिसको बोलते हैं fibroin. Fibroin, F I B R O I N, fibroin होता है एक तरीके का प्रोटीन, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका सी। लार्वा होती है जो आपका सिल्क जो कीड़े होते हैं उनकी लार्वा होती है, वो लार्वा बनाती है ककून्स, ककून्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये भी आप लोग पॉइंट याद रखिएगा, ककून्स, ककून्स बनाती है क्या? लार्वा। सवाल ये भी पूछा गया था SSC में कि किससे बनता है, तो लार्वा से बनता है, लार्वा से ककून्स बनता है और एक तरीके की प्रोटीन होती है जिसको बोलते हैं फिब्रोइन, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन देखेंगे यहां पर, Who developed hydrogen bomb? Hydrogen bomb किसने बनाया? तो हाइड्रोजन बम बनाने वाले इंसान का नाम है Edward Teller. Edward Teller, C is the correct answer. Hydrogen bomb बनाया एडवर्ड टेलर ने। एक तरीके से फ्यूजन बम है ये। क्या है? फ्यूजन बम। जो रिएक्शन आपकी कहां पे होती है? सन के अंदर होती है ना, वही रिएक्शन होती है यहाँ पर, इसलिए इसको बोला गया है फ्यूजन बम और इसको बनाने वाले हैं एडवर्ड टेलर। और जो आपका एटॉमिक बम है ना, एटॉमिक बम, इसको बनाया ओपेनहाइमर ने। तो बी वाला ऑप्शन जो है आपका जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर, ये इन्होंने बनाया एटॉमिक बम को और एडवर्ड टेलर ने बनाया किसको? हाइड्रोजन बम को। तो ये आप नोट कर लीजिए। चलो आगे बढ़ते हैं। ये क्या हुआ? चलो स्पीड बढ़ेंगे हम लोग आगे बहुत जल्दी से, अब टाइम नहीं लगाएंगे। आप लोग बोल रहे हैं स्पीड में, तो स्पीड में चलते हैं। When there are two electrons in the same orbital they have, अगर कोई दो इलेक्ट्रॉन है सेम ऑर्बिट में पाए जाते हैं तो सेम स्पिन होगा, अपोजिट स्पिन होगा, सेम और अपोजिट स्पिन होगा या नो स्पिन होगा। स्पिन होता है जब वो स्पिन ऐसे करके स्पिन करते हैं अपनी जगह पर, डमरू जैसे घूम, जैसे डमरू बजाते हैं ना आप लोग, इसको बोलते हैं हम लोग स्पिन मोमेंटम। तो इलेक्ट्रॉन अगर रिवॉल्व कर रहा है ना, ऐसे घूम रहा है ना, तो घूमने के साथ में मान लीजिए ये इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन एक तो होगा सिंपल घूम रहा है ऐसे करके, सिंपल नहीं घूमता, ये अपनी ऑर्बिट पे ऐसे करके ऐसे करके स्पिन मोमेंटम करता है, जिसको बोलते हैं स्पिन। और जब भी कोई दो इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिट में होंगे तो इनका स्पिन जो होगा वो अपोजिट होगा। अगर ये मान लीजिए ऐसे कर रहा है तो दूसरा वाला ऐसे कर रहा होगा, ये ऐसे कर रहा है ना तो दूसरा वाला ऐसे कर रहा होगा, अपोजिट स्पिन। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहां पर B, B is the correct answer, opposite spin. चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला question, galvanization is the process of. Galvanization एक तरीके की प्रोसेस होती है जिसमें रस्टिंग को रोकने के लिए आयरन के ऊपर जिंक की परत चढ़ाई जाती है। किसके ऊपर? आयरन को रस्टिंग यानी कि जंग लगने से रोकने के लिए उस पर जिंक की परत चढ़ाई जाती है, जिसको बोलते हैं हम लोग गैल्वनाइजेशन प्रोसेस। तो deposition of zinc on iron, A is the correct answer. तो इसका हो गया ए। ठीक है, इस तरीके से आप देख रहे हैं ना आप, तो गैल्वनाइजेशन एक तरीके का प्रोसेस होता है जिसमें आपका जिंक चढ़ाई जाती है आयरन के ऊपर। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। ठीक है, fermentation of milk to curd is due to. जो दूध होता है वो दही बनता है किसकी वजह से? एक बैक्टीरिया होता है, उस बैक्टीरिया को बोलते हैं हम लोग, क्या बोलते हैं? लैक्टोबैसिलस। लैक्टोबैसिलस करेक्ट आंसर हो जाएगा lactobacillus, C is the correct answer. और लैक्टिक एसिड का निर्माण होता है, यही लैक्टिक एसिड की वजह से जो दूध है वो दही में कन्वर्ट होता है। और यही लैक्टिक एसिड पाया जाता है आपकी छोटी आंत में, स्मॉल इंटेस्टाइन में लैक्टिक एसिड होता है थोड़ा सा, ठीक है, यही वो एसिड होता है जो दूध को कन्वर्ट करता है दही में। कई लोगों को, आप लोगों को, आप लोगों को बीमारी होती है, मतलब बीमारी क्या होती है, एक तरीके से एसिडिटी हो जाती है ना, एसिडिटी। तो कई लोग ये बोलते हैं कि सर पेट में एसिड बन गया, एसिड बन गया। तो पेट में एसिड बनता नहीं है, होता क्या है ना, जब स्टमक में एसिड पूरी तरीके से नहीं बन पाता है या स्टमक में एसिड कम पड़ जाता है तो वो एसिड कॉल करता है। कहां से कॉल करता है? स्मॉल इंटेस्टाइन से कॉल करता है कि भैया थोड़ा सा एसिड मुझे भेज दो।
और वो एसिड एक तरीके से क्या जाता है, आपके पेट में जाता है, स्टमक में जाता है लैक्टिक एसिड, और वही लैक्टिक एसिड आपके ऊपर चला आता है फार्निक्स वगैरह तक, तो आपको जलन होती है। हम लोग क्या करते हैं वहाँ पर सोडा मतलब इनो पी लेते हैं और, और भी चीज़ें पी लेते हैं, तो ये राहत मिलती है थोड़े टाइम के लिए, लेकिन ये वैसे ही पेट में एसिड की कमी है और इसको पीने से एसिड की कमी हो जाती है, फिर वो जलन आपकी कंटिन्यू रहती है। आप लोग दवाइयाँ खाते रहते हैं, खाते रहते हैं और जलन आपकी ज़िंदगी भर चलती रहती है। कई लोग तो ये जलन के साथ बेचारे चले जाते हैं, स्वर्गवास हो जाते हैं, लेकिन उनकी गले की जलन नहीं मिटती, क्योंकि वो लोग दवाइयाँ खा रहे हैं ना, वो दवाइयाँ क्या कर रही हैं, एसिड को कंप्रेस कर रही हैं। मेनली उसका जो कॉज है, जो रीजन है, उसको जानिए और उससे आपका क्या हो जाएगी, ये बीमारी दूर हो जाएगी। ठीक है, चलो आगे देखते हैं अगला question. By which organic compound all the oils are known? सभी तेलों को किस कार्बनिक यौगिक से नाम जाना जाता है? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, हाइड्रोकार्बन्स या ईस्टर। तो जितने भी तेल होते हैं वो एक तरीके के हाइड्रोकार्बन्स होते हैं। हाइड्रोकार्बन्स ना प्रोटीन होंगे, ना कार्बोहाइड्रेट होंगे, ना ईस्टर होंगे। तो, तो करेक्ट आंसर इज हाइड्रोकार्बन। चलो आगे बढ़ते हैं। The atomic number is six and its atomic mass is बारह। How many there are protons in the nuclear of carbon? पूछा गया है कि कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होंगे। अब देखो होता क्या है बच्चा, दो चीजें यहाँ पे याद रखिएगा। एक होता है atomic number, atomic number, atomic number equal to होता है जितने भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जितने होंगे वो हो जाएगा एटॉमिक नंबर। जैसे आप देखो इसमें क्या है, एटॉमिक नंबर कितना है कार्बन का, छह है, दैट मींस इसमें जो इलेक्ट्रॉन है कितने हो गए, छह हो गए। लेकिन जो मास नंबर होता है, मास नंबर ये होता है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। अब मास नंबर कितना दे रखा है इन्होंने, बारह दे रखा है। कितना दे रखा है, बारह दे रखा है। और यहां पर क्या है कि जितने इलेक्ट्रॉन होंगे उतने ही क्या होंगे, प्रोटॉन होंगे, तभी तो चार्ज बैलेंस होगा। मतलब अगर इलेक्ट्रॉन छह थे यहां पर तो प्रोटॉन भी छह होंगे, और न्यूट्रॉन निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। तो एन इज इक्वल टू बारह माइनस छह, तो नाइट्रोजन न्यूट्रॉन में क्या होंगे, छह होंगे। प्रोटॉन छह, इलेक्ट्रॉन छह, न्यूट्रॉन छह। तो ये आपका इस तरीके से आप किसी भी एटम का निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई बोल दे आपसे कि बारह है, चौदह है, कोई भी आपको ऑप्शन दे, बस इतना याद रखिएगा, एटॉमिक नंबर होता है number of electron, mass number होता है प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे सिक्स। अगला question, who developed atom bomb? अभी बताया था आप लोगों को, एडवर्ड टेलर ने बनाया हाइड्रोजन बम और जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर, जे रॉबर्ट ओपेनहाइमर ने बनाया आपका एटॉमिक बम। तो ये दोनों आप नाम याद रखेंगे यहां से। चलो, the major harmful gas emitted by automobile vehicle which causes air pollution is, जो एयर पोल्यूशन क्रिएट करती है ऑटोमोबाइल व्हीकल से जो गैस निकलती है वो मेनली कौन सी होती है? Carbon monoxide CO, methane CH4, carbon dioxide CO2 या ओजोन गैस O3। तो सबसे ज्यादा जो गैस निकलती है वो है carbon dioxide. Carbon dioxide, CO नहीं होती बेटा, सीओ नहीं होगी।
सीओ होगी या सीओ टू होगी? आप लोग आंसर ए आ रहे हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड होगी या सीओ टू होगी? सीओ टू होगी। CO two is the correct answer. चलिए CO two is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। The acid used in storage cells is, सीसा भंडारण कोशिकाओं में प्रयुक्त होता है। एसिड को स्टोर, मतलब acid used in the lead storage cells is phosphoric acid, hydrochloric acid, nitric acid या सल्फ्यूरिक एसिड, इनमें से कौन सा? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर सल्फ्यूरिक एसिड। सल्फ्यूरिक एसिड का यूज किया जाता है लेड स्टोरेज में, ठीक है। Correct answer sulphuric acid, so D is the correct answer. चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, मिल्क टेस्ट सावर यानी खट्टा होता है when kept in the open for some time due to the formation of, उसमें किस चीज का निर्माण होता है जिससे दूध हमको खट्टा लगने लगता है? दूध खट्टा लगने की रीजन है लैक्टोबैसिलस, एक बैक्टीरिया है, लैक्टोबैसिलस की वजह से बनता है क्या? Lactic acid. Lactic acid A is the correct answer, ठीक है। लैक्टिक एसिड की वजह से दूध फट जाता है और दूध से दही का निर्माण भी इसी की वजह से होता है, तो A is the correct answer. आगे बढ़ते हैं। What is the most commonly used substance in fluorescent tubes? जो फ्लोरेसेंट ट्यूब्स कई लोगों ने पूछा था क्या होता है, तो जो ट्यूबलाइट चलती थी ना पहले, अभी तो एलईडी वाली चलने लगी है, पहले जो ट्यूबलाइट चलती थी उनको फ्लोरेसेंट ट्यूब ही बोलते थे, ठीक है। तो उनमें कौन सा सब्सटेंस मेनली यूज होता है? उसके अंदर बोलते थे गैस भरी हुई है, गैस निकल गई, अंदर से काली पड़ गई, पहले होता था ऐसे करके जलती थी थोड़े टाइम बाद। तो इनमें जो यूज होता है वो होता है mercury vapour and the argon. So C is the correct answer. Mercury vapour और आर्गन यूज होता है फ्लोरेसेंट ट्यूब्स में, ट्यूब्स के अंदर mercury vapour and argon. So C is the correct answer. What is milk of magnesia chemically? रासायनिक रूप से मिल्क ऑफ मैग्नीशिया क्या होता है? Magnesium carbon carbonate, sodium bicarbonate, calcium hydroxide या मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड MgOH का whole twice is the formula of the milk of magnesia. Eno वगैरह जो पीते हैं ना हम लोग, ठीक है, तो MgOH का होल ट्वाइस। चलो आगे बढ़ते हैं, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। अगला question, soap is prepared by boiling caustic soda. Caustic soda यानी कि NaOH, इसको बॉयल किया जाता है किसके साथ में? जब हमारा सोप बनता है तो जो कॉस्टिक सोडा NaOH को बॉयल करते हैं किसके साथ में? फैट के साथ में, बेसिकली एनिमल फैट, जो जानवरों की जो फैट होती है इसके साथ इसको किया जाता है हीट, उसके बाद बनते हैं सोप, ठीक है। तो पहले जो जमाने में सोप बनते थे, साबुन बनते थे, तो उस टाइम पर एनिमल एनिमल फैट यूज किया जाता था, लेकिन अभी टेक्नोलॉजी थोड़ी चेंज हो गई है, अभी तो एनिमल फैट के अलावा किसी भी तरीके का फैट हो वो आप यूज कर सकते हैं इसमें, जिससे सोप बनाने का काम होता है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर D, fat, animal fat use होता है। चलो आगे बढ़ते हैं।
So the next question is bronze is an alloy of, bronze किस चीज का अलॉय होता है? Copper zinc, tin zinc, copper and tin, iron zinc. Bronze है जिसको कांस्य बोलते हैं, it is the alloy of, जल्दी से बताइए। It is the alloy of copper and tin. Copper और टिन को मिलाते हैं तब बनता है ब्रॉन्ज। कॉपर और टिन को मिलाने के बाद बनता है ब्रॉन्ज। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहां पर सी। और कुछ अलॉय है आप जो आप लोग याद रख लीजिएगा इसको, वो अलॉय क्या है यहाँ पर, जैसे आपको याद रखना है, ठीक है। एक होता है एल्निको। एल्निको जो अलॉय है वो बनता है एल्युमिनियम, निकल और कोबाल्ट। तीन तरीके के इसमें मेटल्स होते हैं, धातुएं होती हैं जिनको मिला के एक मिश्र धातु बनाई जाती है जिसको बोलते हैं एल्निको। दूसरा होता है एल्युमिनियम ब्रॉन्ज, जिसमें आपका कॉपर और प्लस एल्युमिनियम मिलाया जाता है जिसको बोलते हैं हम लोग एल्युमिनियम ब्रॉन्ज। एक याद रखना है ब्रास। ब्रास आपका बनता है कॉपर और जिंक को मिला के, और बनता है ब्रॉन्ज जो बनता है कॉपर एंड टिन, जिसकी अभी बात कर रहे हैं, टिन को डिनोट करते हैं एसन से। ठीक है, तो ये आपको कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे फैक्टर आपको याद रखने हैं, कॉपर एंड एसन। चलो आगे बढ़ते हैं। The natural source of hydrocarbon, hydrocarbon का जो नेचुरल सोर्स है वो क्या है? क्रूड ऑयल, बायोमास, कोल या कार्बोहाइड्रेट, इनमें से क्या? नेचुरल सोर्स ऑफ हाइड्रोकार्बन्स। तो हाइड्रोकार्बन्स क्या होते हैं? बेसिकली जो भी आपके फ्यूल वगैरह होते हैं वो हाइड्रोकार्बन्स कहलाते हैं। और ये मिलते कहाँ से हमको? वो क्रूड ऑयल होता है, कच्चा तेल होता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा क्रूड ऑयल, कच्चा तेल। A is the correct answer, A is the correct answer. Biomass नहीं होगा बेटा, क्रूड ऑयल होगा इसका आंसर। क्रूड ऑयल या कच्चा तेल होता है जिससे आपका डीजल, पेट्रोल, गैस ये सब चीजें बनाई जाती हैं, तो वो होता है आपका हाइड्रोकार्बन का नेचुरल सोर्स। क्यों ये क्या होते हैं एक तरीके से फॉसिल फ्यूल्स होते हैं। फॉसिल मतलब जो हड्डियां वगैरह होती है ना, तो हड्डियां वगैरह के ढांचा ये सब पहले इकट्ठे हो गए एक जगह पे जाकर, जो बाद में क्या हुआ, मानव अवशेष से बना क्रूड ऑयल यानी कि फॉसिल फ्यूल, इसी को बोलते हैं क्रूड ऑयल। और क्रूड ऑयल को क्या किया जाता है, एक भट्टी में बंद करके क्या किया जाता है, इसको गर्म किया जाता है, हीट किया जाता है। एक अलग अलग हीट पर, अलग अलग हीट पर, डिफरेंट डिफरेंट हीट पर पहले क्या मिलेगा, गैस मिल जाएगी, फिर क्या मिलेगा आपको, मान लीजिए पेट्रोल मिल जाएगा, फिर डीजल मिलेगा, फिर आपका केरोसिन ऑयल मिलेगी। इस तरीके से आपको निकलता रहता है। और लास्ट में बचती है क्या, यहाँ पर वैक्स बचती है, जिसको हम लोग बोलते हैं पेट्रोलियम जेली प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं उनसे, जैसे वैसलीन हो गया, और भी कई सारे प्रोडक्ट्स हैं जिनमें लिखा होता है पेट्रोलियम जेली प्रोडक्ट। तो पेट्रोल निकालने के बाद, सब निकालने के बाद जो नीचे वैक्स बचती है, मोम बचती है, उससे ये यूज किए जाते हैं हमारी कई तरीके की फैक्ट्रीज में, जिससे आपका वैसलीन वगैरह बनता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ा जाए। वैसलीन सबसे बड़ा, सबसे बड़ा एग्जाम है, सबसे बड़ा एग्जाम्पल वैसलीन है, उसमें लिखा होता है पेट्रोलियम जेली प्रोडक्ट, तो इसी को बोलते हैं पेट्रोलियम जेली। कई तरीके के साबुन्स में, कई तरीके के क्रीम्स में ये सब यूज किया जाते हैं, ये सब, ये सब, ये सब चीजें। ठीक है, ग्लिसरीन, ग्लिसरीन बनती है इसकी, तो ये चीजें हैं। तो कई तरीके से देखा जाए, जो लोग वेज नॉन वेज की बात करते रहते हैं ना, जो अब जो सोसाइटी है, जो इंडस्ट्रियल सोसाइटी है, इसमें हम नहीं बच सकते हैं किसी भी तरीके से। जैसे आपका जो चीनी होती है ना, शुगर जो बनती है, पहले जो चीनी बनती है जब वहां से गन्ने से निकलती है तो व्हाइट नहीं होती है, व्हाइट नहीं होती है, ब्राउन कलर की होती है। आपने देखा होगा कि जो ऑर्गेनिक शुगर आती है आजकल, जो बोलते हैं कि ऑर्गेनिक शुगर है, किसी केमिकल का यूज नहीं हुआ है, तो वहां पे ब्राउन शुगर आती है वो। पर जो शुगर को जो व्हाइट किया जाता है उसमें मिलाया जाता है चारकोल, जिसको या कह सकते हैं उसको एनिमल चारकोल होता है, वो हड्डियों का बनाया जाता है, वो चारकोल से उसको ब्राउन से व्हाइट किया जाता है, तब चीनी जाके व्हाइट होती है, ठीक है। तो कई तरीके से यूज किए जाते हैं, कॉस्मेटिक्स में यूज होता है। तो ये आप याद रखिएगा, वेज नॉन वेज जैसी कोई चीज़ नहीं होती है। हाँ, वो अपनी इच्छा की बात है, लेकिन अगर कोई बोलता है कि नहीं हमारा धर्म खराब हो गया, ये हो गया, तो वो चीज़ें आप आज के टाइम में तो पॉसिबल नहीं है। साबुन लगा रहे हैं हम लोग, क्रीम लगा रहे हैं, तेल लगा रहे हैं, ठीक है, और चीनी भी खा रहे हैं, बाहर की चीज़ें खा रहे हैं, तो वो चीज़ें फिर अलग हो गई, ठीक है। चलो आगे करते हैं। अगला question, which of the following is chiefly present in the LPG? LPG या लिक्विड पेट्रोलियम गैस, निम्नलिखित में से कौन मुख्य रूप से एलपीजी गैस में मौजूद है? Methane, ethane, propane, butane. Methane का फॉर्मूला होगा यहां पर C H four, C H four is the methane, ठीक है। इथेन होगा यहां पे क्या, C two, C two H six. Propane होगा आपका क्या, सी थ्री एच एट, ठीक है। ब्यूटेन होगा आपका क्या, सी फोर एच टेन। इनमें से कौन सा यूज होता है एलपीजी में? तो एलपीजी में यूज होने वाला है ब्यूटेन। ब्यूटेन होता है मैक्सिमम, मतलब बहुतायत में ब्यूटेन यूज होता है एलपीजी में, तो मेनली कंटेंट होगा इसका D, D is the correct answer. चलिए आगे बढ़ा जाए, अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, next question is which one of the following metals is used to galvanize iron. वही क्वेश्चन आ गया सेम घुमा फिरा के। गैल्वनाइजेशन मतलब आयरन को रस्टिंग से रोकने के लिए बहुत बड़ी मात्रा में जिंक का यूज होता है और जिंक की कोटिंग की जाती है आयरन के ऊपर, जैसे आयरन रस्टिंग ना हो, उसमें जंग ना लगे। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे सी, सी हो जाएगा आपका जंग, zinc, zinc is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला question, which of the following is not a precious semi precious stone. इनमें से कौन सा कीमती या अर्ध कीमती पत्थर नहीं है? सेफायर जिसको नीलम बोलते हैं, या रूबी, रूबी होते हैं, पर्ल या एमराल्ड, एमराल्ड बोलते हैं इनको। इनमें से कौन सा प्रीसियस स्टोन नहीं है? स्टोन मतलब पत्थर होते हैं, जल्दी से बताइए। C is the correct answer, C is the correct answer. नहीं, एमराल्ड नहीं होगा बेटा, एमराल्ड तो होता है एक तरीके से, ये पत्थर ही होता है, लेकिन जो पर्ल होते हैं, मोती होते हैं, मोती जो होते हैं वो पत्थर नहीं होते हैं, मोती मिलते हैं सीप के अंदर और बहुत बड़ा प्रोडक्शन होता है। और अभी इंडिया में भी प्रोडक्शन ये स्टार्ट हो गया है। तो सीप होती हैं एक तरीके से, वो क्या करती हैं, अपने अंदर एक मोती का फॉर्मेशन करती हैं, तो सीप नहीं होगा, बाकी सारे क्या हो जाएंगे, ये प्रीसियस स्टोन होते हैं। और स्टोन जो होते हैं ना, आपको देखा होगा आपने, नीले स्टोन, पीले स्टोन, हरे स्टोन, कई तरीके के स्टोन होते हैं। ये स्टोन क्या करते हैं, कई तरीके की इंप्योरिटी होती है, पता है आप लोगों को, अलॉय निकलते हैं ना वहां से, तो उनमें कुछ इंप्योरिटी हो जाती है, उस इंप्योरिटीज की वजह से हमको स्टोन मिलते हैं अलग अलग कलर में, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला question, which among the following metals provides amphoteric oxide. निम्नलिखित में से कौन से धातु में एम्फोटेरिक ऑक्साइड प्रदान करती है? एम्फोटेरिक ऑक्साइड जल्दी से बताइए।
एम्फोट्रिक मतलब होता है जिसमें एसिड और बेस दोनों की प्रॉपर्टी हो, मतलब वो एसिडिक ऑक्साइड भी बना दे और बेसिक ऑक्साइड भी बना दे। This is the meaning of the amphoteric. Amphoteric oxide का मतलब यही होता है कि एसिडिक ऑक्साइड भी बनाए और बेसिक ऑक्साइड भी बनाए। तो ऐसी कैपेबिलिटी जो है वो एल्यूमिनियम के पास में है। किसके पास में है? एल्यूमिनियम के पास में। तो C is the correct answer. It can, it can provide, it can produce the amphoteric oxides like acidic oxide and the basic oxide. तो दोनों जो होते हैं उसको बोलते हैं एम्फोट्रिक। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहां पर aluminium. Aluminium is the correct answer. चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं यहां पर। Hamburger, hamburger effect is otherwise known as. एक तो ये बर्गर का नाम है हैमबर्गर, इकोनॉमिक्स में यूज हुआ है हैमबर्गर। इसके अलावा केमिस्ट्री में भी एक प्रोसेस है जिसमें यूज होता है। हैमबर्गर को क्या कहा जाता है, कौन सी प्रोसेस है? सोडियम पंप, एनारोबिक मेटाबॉलिज्म, क्लोराइड शिफ्ट या रेस्पिरेटरी प्रोडक्ट। और ये बायोलॉजी से रिलेटेड है, केमिस्ट्री से रिलेटेड है, बायोलॉजी से रिलेटेड है। इतनी हिंट मैं आपको दे रहा हूं, जल्दी से बताइए। The main thing is this कि हैमबर्गर जो प्रोसेस होती है आरबीसी के, मतलब रेड ब्लड जो सेल्स होती है, नोट कर लीजिएगा आप लोग, आरबीसी, आरबीसी या जिसको बोलते हैं हम लोग रेड ब्लड सेल्स, इनकी मेम्ब्रेन होती है, मेम्ब्रेन होती है मतलब बाहरी जो परत होती है उस परत के ऊपर क्लोराइड शिफ्ट होता है। और किससे एक्सचेंज होता है? ये एक्सचेंज होता है H C O three, H C O three minus और क्लोराइड सी एल माइनस, ये एक्सचेंज होते हैं आपस में। इस पूरी प्रोसेस को बोलते हैं हम लोग हैमबर्गर इफेक्ट या क्लोराइड शिफ्ट, क्लोराइड शिफ्ट। और कहां पे होता है ये? आरबीसी की मेम्ब्रेन पे होता है। अगर सवाल यहां से ये बने, क्वेश्चन अगर चेंज कर दें यहां पर कि जो हैमबर्गर इफेक्ट है वो कहां पर होता है, तो मेम्ब्रेन ऑफ द आरबीसी। किन किन चीजों का, किन किन आयन, आयंस का इंटरचेंज होता है, तो H C O three minus और सी एल माइनस। क्या इसको बोलते हैं, तो क्लोराइड शिफ्ट बोलते हैं। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहां पर सी। चलिए आगे बढ़ा जाए, अगला question, which among the following element is found in the maximum percentage in the human body? निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मानव शरीर में अधिकतम प्रतिशत में पाया जाता है? कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन या ऑक्सीजन। इनमें से कौन सा तत्व मानव शरीर में सबसे ज्यादा पाया जाता है? जल्दी से बताइए। कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन या ऑक्सीजन। O2, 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 oxygen. ठीक है, O2, ऑक्सीजन जो होती है हमारी बॉडी में सबसे ज्यादा पाई जाती है। So the correct answer is D. A नहीं होगा बच्चा, रितु, रितु कोटेला, रितु कोटेला इज द, ए नहीं होगा बच्चा, करेक्ट आंसर होगा ऑक्सीजन। अब देखो क्या करेंगे आप लोग, कॉपी पेन निकालिए और मैं जो लिखाने जा रहा हूं वो आप लिख लीजिए, इसको नोट कर लीजिएगा एक बार, ठीक है, इसको नोट कर लीजिएगा। This is the total composition of our body. सबसे पहली बात, अगर पानी की बात करें तो जो वाटर हमारे बॉडी में कितना होता है वो होता है 62%।
प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन होती है 16%। फिर आपकी बात करें मिनरल्स जो हमारी बॉडी में पाए जाते हैं वो 6% के आसपास होते हैं। कार्बोहाइड्रेट इज द 1% और जो फैट होती है, फैट जिसको बसा बोलते हैं, ये 16% होती है। तो पानी 62%, प्रोटीन 16 या 16%, चर्बी या बसा या फैट 16%, कार्बोहाइड्रेट 1%, मिनरल्स जो होंगे वो 6% के आसपास होंगे। This is the elementary composition of our body. अगर मैं यहाँ पे बात करूं, गैसेस की बात करूं तो ऑक्सीजन 65%, कार्बन 18%, हाइड्रोजन 9.5%, नाइट्रोजन 3.2%, calcium 1.5% and the phosphorus is the 1.2%. This is the composition of the gaseous matter, मतलब जो, जो आपके मिनरल्स होते हैं, ये मिनरल्स का कंपोजिशन हो गया, ठीक है, ये पानी का कंपोजिशन हो गया। प्रोटीन इतनी पाई जाती है। अगर यहाँ पे पूछा जाए आपसे पोटेशियम कितना होगा, तो पोटेशियम होगा आपका 0.4%, सल्फर होगा 0.2%, सोडियम 0.2%, क्लोरीन 0.2%, मैग्नीशियम 0.1%, अदर जो और भी कुछ चीजें होंगी वो होगी 1%। अब यहां से आपके करीब 20 सवाल तैयार हो गए इस पूरे एक डायग्राम से। इसको आप चाहे कॉपी में नोट कर लीजिएगा या बाद में लिख लीजिएगा। मैं पीडीएफ भेज दूंगा ऋतिक, पीडीएफ आप लोग डाउन कर लिया करिए स्टडी lab टेलीग्राम ग्रुप से, वहां से पीडीएफ आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो सवाल यहां से कोई बन सकता है, वाटर पूछ दिया कितना परसेंट है, प्रोटीन कितना है, ऑक्सीजन कितना है, कार्बन कितना है, हाइड्रोजन कितना है, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। आई होप आप लोगों ने नोट कर लिया होगा इसको, पीडीएफ मिले तो नोट कर लीजिएगा इसको। अगला question, which among the following stage is suitable indicator when solution of sodium carbonate is mix with the sulphuric acid. निम्नलिखित में से कौन सा चरण उपयुक्त संकेतक है जब सोडियम कार्बोनेट का समाधान सल्फ्यूरिक एसिड के साथ मिलाया जाता है? मिथाइलिन ब्लू, मिथाइलिन रेड या फिनोप्थलीन या मिथाइल ऑरेंज, इनमें से क्या? जल्दी से बताइए। करेक्ट आंसर यहां पे हो जाएगा बच्चा आप लोगों का मिथाइल ऑरेंज। मिथाइल ऑरेंज बनता है जब सूटेबल इंडिकेटर होता है सोडियम कार्बोनेट, जो आपने पढ़ा होगा, आपने एसिडिक करेक्टर बेसिक करेक्टर का शो करते हैं, तो methyl orange is the correct answer, ठीक है। चलो आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन देखते हैं यहां पर, which among the following is pure matter. ये अच्छा क्वेश्चन है, फंसेंगे इसमें कई लोग फंसेंगे। निम्नलिखित में से कौन शुद्ध पदार्थ है? शुद्ध पदार्थ कौन सा है? मुझे पता है फंसेंगे कई लोग, जल्दी से बताओ इसी बात पर, जल्दी जल्दी बता दो जल्दी से। टेलीग्राम आईडी मुझे नहीं, मेरी नहीं है बेटा, चैनल की आईडी है at the rate, at the rate my study lab, at the rate my study lab पे आप ज्वाइन कर लीजिए और यहाँ पे आपको ये इसकी पीडीएफ मिल जाएगी हमेशा क्लास के बाद। जल्दी से बताइए।
ब्रास, ब्रास बोल रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, ब्रास बोल रहे हैं। चलिए, ब्रास पीतल जो होता है, ब्रास बेटा, ब्रास अपने आप में एक तरीके से प्योर मैटर कहाँ से हो गया? देखो प्योर मैटर आप लोग ये समझते होंगे कि जितना भी एलिमेंट है, मतलब सिंगल एलिमेंट होगा वो एक प्योर मैटर है, ऐसा नहीं होता है। प्योर मैटर के मतलब होता है कि जिसकी डेफिनेट फिजिकल प्रॉपर्टीज हो, डेफिनेट केमिकल प्रॉपर्टीज हो, ठीक है, मतलब एक डेफिनेट हो, मतलब इससे क्या चेंजेस ना हो उसमें, तो इस तरीके से होता है वो प्योर मैटर कहा जाता है। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा A is the correct answer, CO2। Bhavani Shankar Bhuwan, you are absolutely right बच्चा, Bhuwan, CO2 is the correct answer, carbon dioxide is the correct answer. बहुत लोगों को लगा होगा कि सर ये कैसे हो गया, तो इसका मतलब ये नहीं होता है कि कोई भी एलिमेंट है अगर मान लीजिए सिंगल स्टेट में पाया जा रहा है तभी वो प्योर है। अगर किसी की definite physical properties and the chemical properties हैं अगर, तो उस केस में भी वो क्या हो जाएगा, एक प्योर मैटर हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ा जाए। CO2 is the correct answer. अगला question, which among the following coal contains 90% of carbon? कौन से कोयले में 90% कार्बन पाया जाता है? जो सबसे अच्छी वैरायटी होगी उसमें कोयला ज्यादा होगा, समझ गए ये चीज? तो इसी को बोलते हैं हम लोग वेटर कोल बोलते हैं, वो आता है आपका एंथ्रेसाइट आएगा। करेक्ट आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा। तो एंथ्रेसाइट में लगभग 90% के आसपास कार्बन होता है और सबसे बेस्ट क्वालिटी का ये कोल माना जाता है, जिससे मैक्सिमम अमाउंट में एनर्जी प्रोड्यूस होती है। So anthracite is the correct answer. चलो बहुत अच्छे, आगे देखते हैं अगला question. Bauxite is an ore of which of the following metals? Bauxite निम्नलिखित में से किस धातु का मिश्र धातु है? एल्युमिनियम, सिल्वर, मतलब ओर बोला जाएगा, ओर, ओर किसका है? ओर बोलते हैं जहां से कोई भी मेटल निकालते हैं हम लोग, ठीक है। तो बॉक्साइट से निकालते हैं हम लोग एल्युमिनियम। क्लियर है चीज? चलो aluminium is the correct answer. आगे बढ़ते हैं, फटाफट बढ़ते चले जाते हैं। Nucleus of an atom consist of, किसी भी एटम का जो न्यूक्लियस होता है उसमें क्या-क्या पाया जाता है? प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन न्यूट्रॉन दोनों, या इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन, इनमें से क्या? तो जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो ऑर्बिट में होते हैं। कहां पे होते हैं? ऑर्बिट में होते हैं, मतलब बाहर टहल रहे होते हैं कहीं पर इलेक्ट्रॉन। और जो न्यूक्लियस में होंगे वो प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन दोनों ही पाए जाते हैं, जिसको बोलते हैं हम लोग मास नंबर या मास जहां से डिनोट होता है, ठीक है, proton plus neutron. So C is the correct answer. चलो बहुत बढ़िया, 50 क्वेश्चन से ऊपर आप लोगों के हो गए, 52 पे पहुंच गए आप लोग, 48 बचे हुए ये भी हो जाएंगे आज। आगे देखते हैं, quartz is made of, quartz जो है वो किसका बना होता है? सर क्लास नहीं हुई कल बेटा, रोहित क्लास तो कल हुई, रोहित कल मैंने क्लास ली है साइंस की, 4 बजे क्लास हुई है बच्चा, और साढ़े जो आपकी 2:30 बजे होती है यूपी ट्रिपल एस सी पैट वाली, वो भी क्लास हुई है।
ठीक है, quartz is made of, quartz जो बनता है वो किससे बनता है? क्वार्ट्ज बनता है बेटा sodium sulphate, sodium sulphate, C is the correct answer. Quartz बनता है सोडियम सल्फेट, सोडियम सल्फेट, ठीक है, ध्यान देंगे आप लोग, सोडियम सल्फेट से बनता है क्वार्ट्ज। चलिए, क्लास हुई थी बेटा रोहित, शायद आप मिस कर दिए होंगे, आपने देखी नहीं होगी, कल क्लास हुई थी बेटा चार से छह। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला question, which of the following is ozone depleting pesticide? कौन सा पेस्टिसाइड है जो ओजोन क्षयकारी कीटनाशक है, जिसको बाद में बैन कर दिया गया था, ओजोन डिप्लीटिंग पेस्टिसाइड कहा जाता है उसको। शायरी, अच्छा राहुल बंसल बोल रहे हैं सर शायरी। राहुल तुम्हें याद है? पचास क्वेश्चन हो गए, मुझे लगा आज कोई नहीं बोलेगा तो नहीं सुनाऊंगा। चलो कोई बात नहीं, आप लोग पहले इसका आंसर दे लो, फिर देखते हैं शायरी का, देखते हैं। शायरी मैं सुनाता रहूंगा आप लोगों को। एक मैंने शायरी लिखी थी जब मैं था इलेवेंथ क्लास में, नहीं इलेवेंथ में नहीं था, when I was in twelfth class. तो ट्वेल्थ क्लास में जब मैं था, ट्वेल्थ की स्टार्टिंग थी, अप्रैल का महीना था, तब मैंने लिखी थी वो शायरी, मैं आपको सुनाऊंगा अभी वो वाली, ठीक है। सादाब जी, सादाब भी बोल रहे हैं, राहुल भी बोल रहे हैं, ठीक है। इसका बताइए पहले क्या आंसर है थ्री फिफ्टी फोर का। Three methylene, methyl bromide, methyl bromide is the correct answer. ये एक तरीके से ओजोन डिप्लीटिंग पेस्टिसाइड होता है, इसके छिड़काव से बाद में क्या होता है, एयर पोल्यूशन, मतलब एयर में मिल जाता है, उसके बाद से ओजोन, ओजोन डिप्लीशन होने लगी थी इस वजह से, तो मिथाइल ब्रोमाइड को क्या कर दिया गया, बैन कर दिया गया, ठीक है। चलो आगे, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका सी। चलो शायरी आप लोग सुनना चाह रहे हैं, बढ़िया, चलो सुना देता हूँ। पचास क्वेश्चन हो गए, मैंने प्रॉमिस किया था आपको हर क्लास में आपको शायरी वगैरह सुनाता रहूंगा। ये शायरी थोड़ी मतलब उस तरीके से है, मोटिवेटिंग तो नहीं है, मोटिवेटिंग तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन हाँ एक सिचुएशन होती है, सिचुएशन होती है मतलब जब हम लोग टीनेज, टीनेज में होते हैं, लाइक इलेवन ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन वगैरह में, तो उस टाइप पे है, ठीक है। चलो आगे बताता हूँ मैं आप लोगों को, शायरी सुनिए, कहीं और लेके मत जाइएगा इसको, ठीक है, एग्जाम पे ले जाना, एग्जाम पे ले जाइएगा। ये मैंने लिखी थी ट्वेल्थ क्लास में, when I was in twelfth और इलेवेंथ क्लास, तब मैंने लिखी थी है। जरा सी नमी भी अगर उनकी आंखों में दिखे, जरा सी नमी भी अगर उनकी आंखों में दिखे, तो यहाँ आंसुओं का सैलाब उमड़ पड़ता है। जरा सी नमी भी अगर उनकी आंखों में दिखे तो यहाँ आंसुओं का सैलाब उमड़ पड़ता है। उनके आने की एक आहट सुन, उनके आने की एक आहट सुन, ये दिल जोरों से धड़क पड़ता है। उनके आने की एक आहट सुन, ये दिल जोरों से धड़क पड़ता है। और हम राह बिछाए बैठे थे, एक आस लगा के बैठे थे, हम राह बिछाए बैठे थे, एक आस लगाए बैठे थे, पर हमें क्या पता था वो किसी और से दिल लगाए बैठे थे, हमें क्या पता था वो किसी और से दिल लगाए बैठे थे। और जब से उनसे मिले थे नैन, जब से उनसे मिले थे नैन, तब से दिल को चैन कहाँ पड़ता है। जब से उनसे मिले थे नैन, तब से दिल को चैन कहाँ पड़ता है। और हमारी तो रातों की नींद ही उड़ गई, पर कमबख्त फर्क किसे पड़ता है।
जरा सा जज्बाती हो गए तो इसमें क्या है मेरा कसूर, जरा सा जज्बाती हो गए तो क्या है इसमें मेरा कसूर, पास जो आप हमारे होते तो होता हमें भी खुद पर गरूर। ना जाने ये दिल कब से संभाल के रखा था आपके लिए, पर इस दिल का दर्द किसे दिखता है, बिना धड़कन के ना जाने ये दिल क्यों धड़कता है। जब कभी आ जाती है याद जो अगर, ये दिल जोर जोर से सिसकता है, अब तो बिना आपके रहा भी नहीं जाता, दिल तो दिल है मौत के नाम ही से डरता है। सो, ये थी आपकी ट्वेल्थ में लिखी थी मैंने। चलो आगे बढ़ते हैं। बेवफा सनम <laughs> अच्छा नाम दिए हो, अच्छा नाम दिए हो। चलो क्वेश्चन पढ़ते हैं हम लोग आगे। तो ओजोन डिप्लीटिंग पेस्टिसाइड है वो है आपका मिथाइल ब्रोमाइड जो है आपका कहलाता है आप एक तरीके से ओजोन डिप्लीटिंग पेस्टिसाइड। ठीक है, सुन लिए शायरी, अब आ जाओ सब लोग, सब लोग आ जाओ लाइन पे एकदम से और आगे पढ़ते हैं। चलो आगे देखते हैं, सुनाता रहूंगा, बहुत भंडार है मेरे पास। करीब दो हज़ार ग्यारह से लिखना शुरू किया था मैंने, दो हज़ार ग्यारह में, दो हज़ार ग्यारह, दस ग्यारह से आठ नौ साल से लिख रहा हूँ। लेकिन अभी वही चीज़ है ना कि एक वेट कर रहा हूँ एक टाइम का, कि उसके बाद देखते हैं आगे कहीं पे। अभी कोई पेज वेज कुछ नहीं बनाया तो सब कुछ लिखा हुआ रखा हुआ है, आगे कभी मौका मिला तो पेज वेज बना के इसको देखते हैं आगे, आगे देखते हैं। चलो, galvanise iron is made by coating iron with, फिर से वही क्वेश्चन आ गया, जिंक का यूज करते हैं, समझ गए भैया, गैल्वनाइजेशन प्रोसेस उसी को बोलते हैं, आयरन के ऊपर जिंक चढ़ा देते हैं, तो करेक्ट आंसर हो गया यहाँ पर A, A is the correct answer. ठीक है, चलो आगे देखते हैं अगला question. Isobars are lines joining place having equal. Isobars कुछ लाइंस होती हैं, उनको क्या बोलते हैं, कहां पे यूज होती हैं, किस तरीके से होती हैं, तो आप ध्यान दीजिएगा। मैंने आपको इसको पहचानने की एक चीज बताई थी कि कैसे इनको हम लोग नापते हैं। जैसे आप लिखा हुआ है आइसो, आइसो एक लिखा हुआ है बार्स, दो वर्ड्स हैं ये। तो आइसो का मतलब जहां जहां पे भी आपको आइसो लग जाए इसका मतलब होता है सेम, सिमिलर। और ये वर्ड होता है वो बताता है किसकी प्रॉपर्टी के बारे में। तो बार जो होता है, बार से क्या नापते हैं, प्रेशर नापते हैं ना हम लोग, बार से कितने बार प्रेशर, तो प्रेशर किसके लिए हो गया, बार के लिए हो गया, तो ये किसके लिए हो गया, जहां पर सेम प्रेशर रहे उसको बोलते हैं हम लोग isobar lines. This is called B is the correct answer. इसको आप जब भी निकालिएगा तो इसी तरीके से आप निकाल लीजिएगा सेम प्रेशर। ठीक है, चलें आगे बढ़ा जाए, चलो आगे देखते हैं अगला question. Global warming is mainly due to the accumulation of, भूमंडलीय उष्णता मुख्य रूप से किसके संचय के कारण होती है? Oxygen of nitrogen, oxygen of sulphur, carbon dioxide, carbon monoxide, इनमें से किसकी वजह से, जल्दी से बताइए। तो कि, किसकी वजह से होगी? कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से होती है मेनली। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे C, C is the correct answer, carbon dioxide. अब देखो आप लोग ना अभी तक पढ़े होंगे कि ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग ये होती क्या है। मैं आपको बहुत ही सिंपल भाषा में समझाता हूं, बहुत ही सिंपल भाषा में समझाता हूं कि what is the global warming. देखो अभी देखो मैं आपको बताता हूं, मैंने आपको बताया था कि आपको मैंने हीट बजट पढ़ाया था आप लोगों को कि this is the sun, sun से हीट आ रही है, ये अर्थ है और अर्थ के आसपास ये क्या है, एटमॉस्फेयर है। क्या है? एटमॉस्फेयर। ध्यान से समझिएगा इसको कि ग्लोबल वार्मिंग आखिर होती क्या है।
सन यहां से अपनी अपनी हीट छोड़ता है, ये हीट पृथ्वी पे आती है, पृथ्वी पे आने के बाद ये पृथ्वी अपनी हीट को दोबारा छोड़ती है वापस, कि ताकि हम क्या रहें, ठंडे रहें। बहुत ज्यादा गर्म हो जाएंगे तो पहले जब पृथ्वी क्या हुआ थी, जला जलती थी, पहले क्या था, आग का गोला हुआ करती थी, पृथ्वी पढ़ा होगा आप लोगों ने। तो अब क्या करती है, इसने हीट छोड़ी। अगर मान लीजिए हमारी बॉडी भी अभी गर्मी में क्या है, हम लोग बैठे हुए हैं, हमारी बॉडी हीट छोड़ रही है, जैसे आपकी पृथ्वी है वो हर बॉडी जो है, अगर कोई भी बॉडी हीट ले रही है तो वो हीट इमिट करेगी करेगी, नहीं तो ऑटोमेटिक वो जलने लगेगी। मान लीजिए हमको कंबल पहना दिया जाए, अभी स्वेटर पहना दिया, जो क्या हो जाएगा, हमको पसीना आने लगेगा, हमें गर्मी लगने लगेगी, मतलब हमारे अंदर क्या हो जाएगी, एक बॉम्बिंग हो जाएगी, बॉम्ब हो जाएंगे, ग्लोबल वार्मिंग हो जाएगी, मतलब समझ गए आप लोग। अब यहाँ पे क्या होता है, कुछ गैसें होती हैं, उन गैसों का काम क्या होता है, उस हीट को पकड़ के रखना, उस हीट को एब्जॉर्ब करना, उनको मतलब फंसा लेना। तो यहाँ पे जैसे CO2 हो गया, वाटर वेपर हो गया, वाटर वेपर पानी की जो जो वाटर वेपर, इसका भी काम होता है हीट को रोक रखना, और भी कई सारी गैसेज हो गई, ठीक है। इनका काम क्या होता है, ये एटमॉस्फेयर में फैली हुई हैं, जितना कंसंट्रेशन इनका बढ़ेगा उतनी जो हीट कैपेसिटी होगी एटमॉस्फेयर की बढ़ेगी, तो हवाओं की जो गर्मी है वो बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से आपका पूरा एटमॉस्फेयर क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा, जिसी को बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग। तो ये इसका बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग, यही रीजन है और कुछ नहीं है, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे इससे रिलेटेड। चलो आगे बढ़ते हैं। एल <coughs> अभय यादव, albedo El Nino, albedo El Nino different thing, वो हम लोग ज्योग्राफी में डिस्कस करेंगे, एल्बिडो एंड एल निनो। चलो आगे देखते हैं। Which is abundant in gobar gas. गोबर गैस में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, ऑक्सीजन या हाइड्रोजन। तो कार्बन डाइऑक्साइड नहीं पाई जाती है, गोबर गैस में सबसे ज्यादा पाया जाता है methane. Methane is the correct answer. Methane सबसे बड़ा गोबर गैस का मेन इसका कंपोनेंट है। चलो आगे बढ़ा जाए, मीथेन। अगला question, next question is the most suitable vessel for the storing concentrated sulphuric acid. जो सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के भंडारण के लिए सर्वाधिक उपयुक्त पात्र है वो कौन सा होगा? अभी क्या था, अभी आपने पढ़ा था इसका जस्ट उल्टा सवाल, अभी क्या हो रहा है, जस्ट इसका उल्टा सवाल आ गया। अभी मैंने बोला था कि जो ग्लास वगैरह होता है स्टोरेज के लिए किसका यूज करते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड का यूज करते हैं। अभी यहाँ पे उल्टा आ गया है, उल्टा क्या बोल रहा है यहाँ पर, ये बोल रहा है कि सल्फ्यूरिक एसिड के लिए किसका यूज करते हैं, तो वो हो जाएगा ग्लास वेसल। ग्लास इसलिए क्योंकि दोनों आपस में क्या करेंगे, रिएक्ट नहीं करते हैं, वरना और कोई मेटल डाल देंगे ना, जैसे कॉपर, एल्यूमिनियम या और भी कोई मेटल, तो उससे लोग रिएक्ट करने लगेंगे, जिस वजह से ये ग्लास वेसल का यूज किया जाता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। चलो आगे बढ़ते हैं। What is the element that is the highest percentage in the composition of earth? पृथ्वी के संगठन में सर्वाधिक प्रतिशत में कौन सा तत्व है? Silicon, oxygen, magnesium, iron. हमारी बॉडी में सबसे ज्यादा क्या है? ऑक्सीजन है, जो पृथ्वी का भी आपका highest percentage composition of earth की है, ठीक है। अगर देखा जाए तो क्रस्ट की बात की जा रही है तो वहां पर क्या होगा, ऑक्सीजन होगी। Oxygen is the correct answer. Silicon नहीं होगा बेटा, सिलिकॉन नहीं होगा। पृथ्वी के संगठन में सर्वाधिक प्रतिशत में कौन सा तत्व है? यहाँ पे देखो इसकी बात की जा रही है, ये क्रस्ट की बात की जा रही है, मैं कोर की बात नहीं की जा रही है, मेंटल की बात नहीं की जा रही है, तो उसी के बारे में बात करेंगे। तो O two is the correct answer, यहाँ पे ऑक्सीजन होगा।
ठीक है, देखो तीन चीजें होती हैं हमेशा जब भी अर्थ के बारे में आप पढ़ेंगे ना आप लोग, ज्योग्राफी की क्लास चलेगी हिस्ट्री के बाद में, स्टडी lab पर जो ट्रिपल एस सी पैट की क्लास चल रही है वो सारे एग्जाम वालों के लिए जीएस की क्लास इंपॉर्टेंट है, कोई भी कर सकता है उसको। अभी अर्थ जो होती है ना तीन पार्ट में होती है, पहले होगी क्रस्ट होगी, फिर मेंटल होता है, बीच में कोर होता है। अभी बात करें हम लोग क्रस्ट पार्ट की, तो क्रस्ट पार्ट में सबसे ज्यादा कोई चीज पाई जाती है तो वो ऑक्सीजन पाई जाती है। करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, ऑक्सीजन। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ये देख रहे हैं आप लोग, कंपोजिशन देख लीजिए आप। अर्थ क्रस्ट की बात कर रही, क्वेश्चन वहां पे सही नहीं था, अर्थ क्रस्ट। अब यहां से आप लोग समझ जाएंगे कि कौन से कौन से कंपोनेंट किसमें पाया जाता है। जो जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मुझे देनी थी आप लोगों को, मैं वहां पे अटैच कर दिया हूं सारी इमेजेस, वो आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा और नोट कर लीजिएगा इसको। होता क्या है, ऑक्सीजन जो है हमारी 47% के आसपास है अर्थ क्रस्ट में, सिलिकॉन 28% के आसपास है, एल्युमिनियम 8% के आसपास है, आयरन 5%, कैल्शियम 4%, सोडियम 3%, पोटेशियम 2.6%, मैग्नीशियम 2% के आसपास। तो ये पूरा पूरा कंपोजिशन बनता है अर्थ क्रस्ट का। लेकिन जैसे जैसे आप कोर में चले जाएंगे वहां पे जो परतें होती हैं दो होती हैं, जिसको बोलते हैं सियाल और सीमा। क्या बोलते हैं? सीमा किसी लड़की का नाम नहीं है, ये परत का नाम है, सियाल एंड द सीमा। नोट कर लीजिएगा, ठीक है। सियाल एक परत होती है, सियाल, सियाल, सियाल मतलब ये हो गया सिलिका, सिलिकॉन, और एल से हो गया आपका एल्युमिनियम, और एक हो गया सीमा, सीमा से ये हो गया फिर से सिलिकॉन हो गया, एम से हो गया आपका मैग्नीशियम। तो दो तरीके की प्लेट होती है, सियाल और सीमा। सीमा जो होगी मैग्नीशियम एल्युमिनियम से हल्की होती है, तो सीमा हल्की प्लेट होती है और सियाल भारी प्लेट होती है। तो ये भी पॉइंट आप नोट कर लीजिएगा। ये आपकी भारी प्लेट होगी, मतलब वजन इसका ज्यादा होगा। क्यों ज्यादा होगा? क्योंकि दोनों में सिलिकॉन सेम है, एल्युमिनियम का एटॉमिक नंबर 13 होता है, मैग्नीशियम का 12 होता है, और इसका जो मास नंबर है वो 27 है, इसका 24 है। तो ये प्लेट भारी हुई ना, तो ये प्लेट भारी होगी, ये प्लेट क्या होगी, हल्की होगी, सियाल एंड सीमा। लेकिन क्रस्ट की बात करें तो ऑक्सीजन सबसे ज्यादा है 47%, ठीक है। ये कंपोजिशन आप लोग नोट कर लीजिएगा, बहुत काम आ जाएगा आप लोगों के ये। चलिए आगे बढ़े। नीफे भी होती है, सियाल, सीमा, नीफे। नीफे मतलब निकल और आयरन, वो हम बाद में पढ़ेंगे, अभी बिल्कुल कोर में जाएंगे तब मिलेगी वहां पे नीफे। चलो आगे देखते हैं अगला question, formation of ozone hole is maximum over. Ozone छिद्र का निर्माण अधिकतम होता है कहां पर? Africa, India, Antarctica, Europe. तो अंटार्कटिका के ऊपर या पोल्स के ऊपर ओजोन होल का निर्माण होता है मैक्सिमम, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा अंटार्कटिका, ठीक है, C is the correct answer. Sir आपने आईआईटी किया है क्या? आईआईटी देखो यार हुआ क्या था मेरे साथ, कहानी है थोड़ी सी। आईआईटी तो बेसिकली आईआईटी में नहीं गया हूँ, दक्षिणा फाउंडेशन एक चलता है और उसमें मैं मतलब पढ़ा था उसमें, तो मेरे बैच के काफ़ी लोग आईआईटी में हुए थे एंड मेरा भी जो सिलेक्शन हुआ था आईआईटी में, आई गॉट 1603 रैंक, 1603 रैंक थी मेरी आईआईटी जेई में।
2011, 2011 आईटीजे में 1603 रैंक थी। बट कहानी थोड़ी सी अलग है, कभी कभी कुछ चीज़ें होती हैं वो मैं नहीं बता, मतलब काउंसलिंग के टाइम में मुझसे गलती हो गई थी। 2011 में ये जो काउंसलिंग हुई थी वो ऑनलाइन हुई थी, तब बहुत ज़्यादा कंप्यूटर वगैरह चलाना नहीं आता था, बहुत ज़्यादा नहीं आता था ये चीज़। गांव वगैरह में साइबर कैफेज हुआ करते थे, वहाँ से ये काउंसलिंग होती थी। और वहाँ पे आंधी वगैरह आई हुई थी तो साइबर कैफे ने बोला जल्दी जल्दी भर दो, तो मुझे नहीं पता था इतना। वहाँ पे मैंने क्या किया, उसको सेव करना चाहिए था मुझे, सेव करके दोबारा फिल करना चाहिए था। मैंने कुल मिला के 13 चॉइसेस भरी थी, जिसमें आपका कंप्यूटर साइंस की कुछ चॉइसेस थी, कुछ मैकेनिकल की चॉइसेस थी। वो भरने के बाद मैंने वहाँ पे सेव एंड सबमिट कर दिया और नीचे की जो चॉइसेस होती हैं वो नहीं भरी। ऑब्वियस बात है 1603 रैंक पर मुझे कंप्यूटर साइंस और मैकेनिकल वगैरह नहीं मिलना था, कुछ नीचे की आपको ब्रांच मिलती, केमिकल वगैरह और भी चीज़ें मिलती, बट वो सारी चॉइसेस नहीं भर पाई। तो आईआईटी में मैं नहीं, क्योंकि आईआईटी में और अटैम्प्ट होते नहीं थे इसके बाद में, तो यहाँ से मैं नहीं कर पाया। लेकिन इसके बाद जो आपका ए आई ट्रिपल ई होता है, ए आई ट्रिपल ई और यू पी टी होता है, तो वहाँ पर मैं 352 रैंक थी, 352 रैंक। जिसके बाद मुझे कॉलेज मिला आईआईटी लखनऊ। आईआईटी लखनऊ से मैंने बीटेक किया, बीटेक कंप्यूटर साइंस में, सीएस में कंप्यूटर साइंस से बीटेक हूँ, ठीक है। इसके बाद फिर यही था कि आईआईटी निकल गया, उसके बाद यूपीएससी करना है। तो 2014 में जब मैं थर्ड ईयर में था, थर्ड ईयर मैंने यूपीएससी की तैयारी शुरू कर दी। तैयारी की, तैयारी करने के बाद प्लेसमेंट वगैरह में नहीं गया, उसके बाद प्री निकला, फिर मेंस, फिर इंटरव्यू, ये सब कहानी चलती रही। चलने के बाद फिर बाद में 2017-18 में अभी 2-3 साल पहले फिर बहुत सारे एग्जाम्स के फॉर्म भरे, SSC भी, बैंकिंग भी, लोअर पीसीएस, यूपी ट्रिपल सारे भरे, और ऐसा कोई एग्जाम नहीं जिसका प्री नहीं निकला, मेंस तक सब में गया, ठीक है। बट यही था कि अभी कुछ एग्जाम और भी निकले, जैसे यूपीएसआई हुआ और भी लोअर पीसीएस का प्री निकला हुआ, यूपीएसआई क्वालिफाई कर, कर चुका हूँ। बैंक में भी आपका मेंस तक गया हूँ, एक दो एसबीआई में भी, आईबीपीएस में भी, आरआरबी में भी उसमें मेंस तक गया हूँ। बट ज्वाइन जो वो चीज़ें हैं ना, उसमें नहीं जाना है, यूपीएससी करना है। तो अभी इस साल मैंने नहीं दिया था एग्जाम, बट इस साल भी आने वाले साल में मैं आप लोगों का यूपीएससी एग्जाम दूंगा। देखते हैं क्या होता है आगे, बाकी रब की इच्छा जो भी हो जाए। चलो आगे देखते हैं यार, अगला क्वेश्चन देखते हैं। The fundamental particles present in the nucleus of an atom. जो न्यूक्लियस होता है किसी भी एटम का, उसमें कौन से फंडामेंटल पार्टिकल्स न्यूक्लियस होते हैं? तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं न्यूक्लियस में, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा proton and neutron. Correct answer हो जाएगा प्रोटॉन न्यूट्रॉन, ये पाए जाएंगे आपके न्यूक्लियस में, और इलेक्ट्रॉन बाहरी ऑर्बिट में घूमता रहता है, ठीक है। 362। आगे बढ़ते हैं बच्चा। इसीलिए मैं आप लोगों से बोलता हूँ, मेरा देखो बोलने का रीजन यही रहता है आप लोगों से कि पढ़ाई करते रहो, एग्जाम निकाल लो, क्योंकि एग्जाम निकले या एक दो नंबर से रह जाना तो बहुत तकलीफ होती है, ठीक है। अगर आप इंटरव्यू में आप 3 नंबर से रह जाओ या 13 नंबर से रह जाओ तो बहुत तकलीफ होती है, आप लोग नहीं समझ सकते अभी, ठीक है। Bleaching action of sulphuric dioxide is because of, sulphur dioxide की जो विरंजन क्रिया होती है, मतलब ब्लीचिंग होती है, वो एक तरीके से कौन सी प्रॉपर्टी है? बेसिक प्रॉपर्टी है, एसिडिक प्रॉपर्टी है, ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी है या रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो ये एक तरीके से, एक तरीके से ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी होती है जो bleaching action of the moist sulphur dioxide. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर C is the correct answer, oxidising property. Rohit, Rohit Shah, your answer is absolutely correct, C is the correct answer, oxidising property. आगे देखते हैं next question.
The long range potential of nuclear energy in India depends on its reserve of. Bharat में जो परमाणु ऊर्जा है उसकी जो क्षमता है वो किस पे डिपेंड करती है? थोरियम, यूरेनियम, प्लूटोनियम या रेडियम, इनमें से किस पर? जल्दी से बताइए। प्रिंस, कोशिश तो मेरी यही है, चाहता हूँ यूपी मिले। आप लोग जब भी अगर आ, बनूंगा आईएएस पीसीएस जो भी बनूंगा, मैं आप लोगों को इन्फॉर्म तो कर ही दूंगा, और जिस भी डिस्ट्रिक्ट में रहूंगा आप लोगों से जुड़ा रहूंगा, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे बताइए। The long range potential of nuclear energy in India reserve किस पे डिपेंड करता है? थोरियम, यूरेनियम, प्लेटिनियम। ऑब्वियस बात है कि जो न्यूक्लियर एनर्जी है किससे प्रोड्यूस होगी? यूरेनियम से होगी। तो जितना जिस कंट्री के पास यूरेनियम का भंडार होगा उतना ही वो कंट्री न्यूक्लियर एनर्जी में स्ट्रेंथ होगी। जैसे आपका यूएसए हो गया, रसिया हो गया, ये सब क्या है अभी न्यूक्लियर कंट्रीज हैं, यहाँ से न्यूक्लियर एनर्जी बनती है। इंडिया के पास अभी न्यूक्लियर का इतना स्टोरेज ही नहीं है और उसको न्यूक्लियर कंट्री में जाने के लिए बहुत ज़्यादा पापड़ बेलने पड़ रहे हैं, परमिशन ही नहीं मिल रही है। ऊपर से नैम बहुत सारी हिस्ट्री जुड़ी हुई है कि हम किसी भी ऐसी चीज़ में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, न्यूक्लियर में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, ये सब पहले ही डिक्लेरेशन दे चुके हैं हमारे पहले ज़माने के प्राइम मिनिस्टर लोग। तो इसमें हमारा काफ़ी दिक्कत है यूरेनियम में। बहुत सारी मोदी जी कोशिश कर रहे हैं और भी लोग कोशिश किए हैं इससे पहले कि न्यूक्लियर हम एक ताकत बन जाएँ। पोखरण में भी आपका स्माइलिंग बुद्धा करके अटल बिहारी वाजपेयी जी के टाइम पर भी ये चीज़ें हुई, तो काफ़ी कोशिश है इसमें। तो यूरेनियम जितना ज़्यादा किसी के पास होगा उसी रूप में क्या किया जाएगा, ये न्यूक्लियर एनर्जी बनेगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे यूरेनियम। अगला देखते हैं, अगला question, which of the following gases will effuse out of the football bladder most quickly. जो फुटबॉल का ब्लेडर होता है, फुटबॉल का ब्लेडर में से सबसे पहले गैस कौन सी निकलेगी बताओ। ये मतलब एकदम से सवाल ना कॉन्सेप्ट वाला नहीं है, ये एकदम से दिमाग लगाने वाला है। जो हल्की गैस होगी वो पहले निकलेगी। इसमें हल्की गैस कौन सी है, कौन सी? हाइड्रोजन, हीलियम, कौन सी निकलेगी? N2 नहीं निकलेगी यार। परीक्षित करोलिया बोले N2 निकलेगी। N2 क्यों निकलेगी सबसे पहले? सबसे पहले कौन सी निकलेगी? सबसे पहले हाइड्रोजन निकलती, हाइड्रोजन H2 निकलेगी, हाइड्रोजन ना कि हीलियम। हीलियम आप लोगों का आंसर आ रहा है, चलो अच्छी बात है। मेरे हिसाब से हाइड्रोजन इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए। हाइड्रोजन निकलेगी सबसे पहले, परीक्षित हाइड्रोजन निकलेगी, सही है। हाइड्रोजन H2, H2 निकलेगी, ठीक है, H2 is the correct answer. आगे देखते हैं। अच्छा एक सिंपल सी बात बताओ मुझे, केमिस्ट्री। मान लीजिए एक ट्रेन के डिब्बे में कई सारे लोग बैठे हुए हैं और ट्रेन का डिब्बा भरा जा रहा है, भरा जा रहा है, भरा जा रहा है, और उसमें इतना प्रेशर हो गया, इतना प्रेशर हो गया, इतना प्रेशर हो गया, मतलब हिलने डुलने की भी जगह नहीं है जनरल डिब्बे में। तो सबसे पहले निकल के कौन भागेगा अगर ट्रेन रुकती है तो? तो जो बेचारा सबसे सूखा साखा होगा ना, पतला सा इंसान होगा जो खड़ा होगा, बहुत दबा हुआ, दर्द हो रहा होगा उसके, पहले निकल के भागेगा, ठीक है। तो इस तरीके से समझ जाइए आप, थोड़ा सा लॉजिक लगाया करिए यहाँ पर, ठीक है। नहीं नहीं, हाइड्रोजन इतनी मात्रा में नहीं होती अब है कि आग लग जाए उसमें, जितना कंपोजिशन होता है उसी हिसाब से, ठीक है, हल्का वाला भागेगा। चलो आगे देखते हैं।
Which of the following alkali metals has highest specific heat? निम्नलिखित में से किस धातु की जो विशिष्ट ऊष्मा है सबसे अधिक होगी? हाईएस्ट स्पेसिफिक हीट किसमें होगी? सीजियम, रुबिडियम, पोटेशियम, लिथियम। जैसे वाटर की स्पेसिफिक हीट होती है ना, वाटर को गर्म करो तो हीट कंटेन कर लेता है उसमें, वैसे इन मेटल्स में किसकी होगी? तो करेक्ट आंसर यहाँ से होना चाहिए, जो करेक्ट आंसर है, क्योंकि ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, याद करने वाले जितने भी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री होती है ना बच्चा, वो याद करने वाली होती है, रटने वाली होती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर lithium. Lithium is the correct answer, D is the correct answer, ना कि सीजियम, ना रुबिडियम, ना पोटेशियम। लिथियम की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी सबसे ज्यादा होगी, इसको आप नोट कर लीजिए। Jawahar Kumar, Jawahar Kumar your answer is right, Jawahar Kumar C lithium. चलो आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप लोग। Which of the following substances all carbon atoms are quaternary in nature? Quaternary मतलब होता है कि कार्बन परमाणु प्रकृति में चतुर्धातुक है, मतलब चारों उनके बॉन्ड यूज हो रहे हैं, चारों बॉन्ड पे कोई ना कोई चीज लगी हुई है, जिसको बोलते हैं हम लोग क्या बोलते हैं, क्वाटरनरी। जैसे आपका क्या हुआ, सी लगा हुआ है, मान लीजिए आप कोई डबल बॉन्ड लगा के कुछ भी लगा दो, सी लगा दो और दो हाइड्रोजन लगा दो, तो ये चतुर्धारक नहीं है, ये चतुर्धारक नहीं है, क्वाटरनरी नहीं है, ये क्या है, ये ये तीन वाला है। लेकिन अगर यहीं कोई कार्बन है, जैसे ऐसे कोई जुड़ा हुआ है, चार अलग एटम जुड़े हुए हैं, तो इसको बोलते हैं हम लोग चतुर्धारक या क्वाटरनरी। तो ऐसी कंडीशन, ऐसा शेप किसका पाया जाता है? कार्बन के जो एलोट्रोप होते हैं, जैसे आपका ग्रेफाइट हो गया, डायमंड हो गया, बकमिस्टर फुलरीन हो गया, ये आपके कार्बन के एलोट्रोप पाए जाते हैं, जिसमें ग्रेफाइट और हीरे में से जो डायमंड है, डायमंड में ये पाया जाता है quaternary, quaternary structure, carbon atoms are in quaternary nature. ठीक है, diamond is the correct answer. Graphite भी नहीं होंगे बेटा, ग्रेफाइट भी नहीं होते। ग्रेफाइट जो होता है हल्का सा चिकना होता है, फिसफिसा होता है, उसका रीजन यही होता है कि क्वाटरनरी नहीं होगा। ग्रेफाइट बहुत हीट और प्रेशर के बाद जब वो क्वाटरनरी हो जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, कोयला ही तो बनता है डायमंड बाद में जाने के बाद। तो अलग अलग प्रेशर और उस पर क्या टेम्परेचर पे ये चीजें क्रिएट होती है। ठीक है, चलो आगे बढ़ा जाए, अगला क्वेश्चन देखते हैं। 368, which of the following is our natural dye? Natural dye कौन सी है? क्रिस्टल वायलेट, एनिलिन ब्लू, एलिजरीन या फिनॉल फिथेलिन, इनमें से कौन सी नेचुरल डाई कहलाती है? तो नेचुरल डाई आपकी कहलाएगी alizarin. Alizarin is known as the natural dye. तो C is the correct answer, natural dye, C is the correct answer. ठीक है, आगे बढ़े। एलिजरीन, ना ना फिनोप्थलीन नहीं, फिनोप्थलीन नहीं। प्रसाद सदंगी नमस्ते भाई, नमस्ते। C is the correct answer, alizarin. आप लोग सर्च करिएगा गूगल पे, सी इज द, अभय, अभय आपका आंसर एकदम से सही है सी। भवानी आपका भी आंसर सही है, एलिजरीन। अगला देखते हैं यहाँ पर, the ratio of pure gold, 18 carat gold में कितने परसेंट सोना होगा? अगर ये सवाल गलत किया ना आप लोगों ने, जैसे आप लोगों ने उस टाइम परसेंटेज का क्वेश्चन गलत किया था ढाई बजे वाली क्लास में, 2:30 वाली क्लास में, अगर ये गलत किया ना भाई साहब, बता रहा हूं मैं आप लोगों को, जल्दी बताइए 18 कैरेट में कितना प्योर सोना होगा? 60%, 75%, 80% या 90%?
75% आया है सुधांशु मातो का, बाकी लोगों का 60% आया, प्रिंस का 60 आया। प्रिंस बेटा बता रहे हैं, अगर सामने होते ऑफलाइन क्लास में तो खड़ा करवा के उठे बैठे लगवाते 10 तुमसे। <laughs> ठीक है प्रिंस, 75 आंसर आ रहा है कई लोगों का। देखो होता क्या है, जो गोल्ड होता है वो 24 कैरेट का होता है, 24 कैरेट सोना एकदम प्योर। तो 24 कैरेट का मतलब है इसमें पूरा का पूरा सोना है। अगर कोई बोल रहा है कि 18 कैरेट है, 18 कैरेट का मतलब है इसमें 18 कैरेट तो सोना है, गोल्ड है, और ठीक है 18 कैरेट में, और जो 6 कैरेट है वो कुछ और है, मतलब सिल्वर हो सकता है, कोई भी चीज हो सकती है जो मिलाई जाए, सिल्वर या कॉपर हो सकती है, सिल्वर या सिल्वर और कॉपर ही मिलाई जाती है, सिल्वर और कॉपर ये हो सकती है 6 कैरेट में। तो इसका मतलब इसमें कितना सोना है, तो मतलब टोटल कितना था, 24 कैरेट था, है कितना इसमें 18% है, 18 कैरेट, तो 18 से डिवाइड कर देंगे इंटू 100, तो कितना हो गया, छह त्रिका अठारह, ये चौबीस, छह चौका चौबीस, तीन सौ बटे चार, तीन सौ बटे चार हो जाएगा ये 75%। या इसको ऐसे कर सकते हैं कि 6 जो है 6 कैरेट, 6 कैरेट मतलब one by four of twenty four, और 18 is the three by four of twenty four, तो थ्री बाई फोर का रेशियो निकालते हैं तो 75% होता है, तो 75% is the correct answer. अब यहाँ पे मैं बोलूं आपसे कि 20 कैरेट में कितना होगा, 20 कैरेट में, 20 कैरेट में कितने परसेंट प्योर गोल्ड होगा, तो 20 कैरेट में आप ऐसे कर लीजिए 20 और 4 कैरेट जो होगा वो क्या होगा, सिल्वर होगा, और क्या हो जाएगा, कॉपर हो जाएगा। तो चार पंचे बीस, चार छंग चौबीस, यानी कि वन बटाए सिक्स जो होगी वो इम्प्योरिटी होगी, और पांच बटे जो छह होगी five by six, five by six होगा इसमें क्या, प्योर गोल्ड होगा। फाइव बाई सिक्स यानी कि वन बाई सिक्स होता है आपका sixteen point sixteen point six six percent, तो ये करीब हो जाएगा सिक्सटीन फाइव जा एटी परसेंट के आसपास, एट्टी के ऊपर निकल जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से निकाल सकते हैं आप इसको। तो मैथ्स आप इसमें परसेंटेज का यूज करना है, मैथ्स आप लोगों की अच्छी है, बहुत अच्छी है आप लोगों की, तो मैथ्स का यूज करिए, इसमें निकाल लीजिए इसमें। हाँ कैलकुलेशन के थ्रू ही होगा बेटा, रटने की जरूरत नहीं है, कैलकुलेशन के थ्रू होगा। Twenty by twenty four into hundred, हाँ फाइव बाई सिक्स बोला ना मैंने, फाइव बाई सिक्स, तो फाइव बाई सिक्स कितना होता है, five by six twenty by twenty four into hundred. Prakshit आपका एकदम से राइट है। चलो आगे बढ़ते हैं, थ्री सिक्सटी नाइन के बाद थ्री सेवेंटी, जल्दी से बढ़ते हैं हम लोग, टाइम हो रहा है हम लोगों का। गोबर गैस कंटेन्स मेनली, गोबर गैस में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है, गोबर गैस में मीथेन पाई जाती है, C H four methane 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 methane, एकदम रट लीजिएगा, गोबर गैस में मीथेन पाई जाती है, और कुछ नहीं सोचना है इसके आगे। आगे देखते हैं, which of the following element is non radioactive. Radioactive मतलब रेडियो एक्टिव सिस्टम में से कौन है, जैसे यूरेनियम होता है वो रेडियो एक्टिव है, थोरियम है वो रेडियो एक्टिव है, प्लूटोनियम है ये रेडियो एक्टिव है, बट जिरकोनियम, जिरकोनियम जो एक ऐसा सब्सटेंस है, ऐसा एलिमेंट है, वो रेडियो एक्टिव नहीं है, बट वो डाला गया है उस कैटेगरी में। तो करेक्ट आंसर है आपका D, D is not a radioactive, zirconium is not a radioactive, but the uranium, thorium and the plutonium is the radioactive. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं।
अगला question, the gas used for artificial fruit ripening of green fruit. फिर से सवाल रिपीट हुआ है, ethylene correct answer, A is the correct answer. Ethylene का यूज करते हैं फलों को पकाने के लिए। आगे देखते हैं अगला question, what is the element required for solar energy conservation conversion. जो सोलर एनर्जी को कन्वर्ट करके हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं तो हमें क्या चाहिए होता है? केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, लेकिन फिजिक्स में भी आप लोग एक बार ये कर चुके हैं। What is the element required for the solar energy conversion? तो इसमें यूज होता है किसका? सेमीकंडक्टर्स का। किसका? सेमीकंडक्टर्स। और वो किसका यूज होगा? सिलिकॉन का यूज होगा। मैं कल ही बता चुका था चीज, silicon is the correct answer. चलो आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। Which of the following type of coal has the lowest proportion of volatile matter? इनमें से किसमें, किस प्रकार के कोयले में जो बाष्पशील पदार्थ या वोलेटाइल मैटर होते हैं उसका अनुपात सबसे कम होगा? सोच समझ के आंसर दीजिएगा इसका, जल्दी से बताइए। सिलिकॉन, सिलिकॉन, एंथ्रासाइट। देखो सिंपल सी बात है, ये इसका आंसर होना चाहिए एंथ्रासाइट। मतलब देखो होता क्या है, कोयले में, कोयले में एक तो कोल होता है, प्योर कोल, प्योर कोल होता है पहली चीज तो ये। इसके साथ साथ में कुछ इंप्योरिटीज होती हैं। क्या होती है? इंप्योरिटीज या अशुद्धियां, इंप्योरिटीज या अशुद्धियां, मतलब कह सकते हैं उसको राख। जब कोयले को जलाते हैं, जलाने के बाद उसमें क्या निकलती है? राख निकलती है ना, ठीक। तो इसमें राख होती है कुछ, मतलब जो हमें जल नहीं सकती, जिससे हीट प्रोड्यूस नहीं हो सकती है, बाकी से होगी। तो एंथ्रासाइट सबसे अच्छी क्वालिटी मानी जाती है कोयले की। तो जिसमें प्योर कोल क्या होगा? ज्यादा होगा, मैक्सिमम होगा प्योर कोल, और जो इंप्योरिटीज होंगी वो क्या होंगी, एक तरीके से मिनिमम होंगी, ठीक है। तो एंथ्रासाइट, और जितना खराब कोला होगा उसमें आपका जो इंप्योरिटीज हैं या कह सकते हैं कि वोलेटाइल मैटर है वो ज्यादा होगा, कोल की क्वांटिटी कम होगी। तो बात करें यहाँ पे पीट की बात करें तो पीट में वोलेटाइल मैटर ज्यादा होगा, कोल कम होगा। एंथ्रासाइट में कोल ज्यादा होगा, वोलेटाइल मैटर कम होगा। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे एंथ्रासाइट। चलिए आगे बढ़े, अगला question, what is the chemical name for baking soda? Baking soda का केमिकल नेम क्या है? फिर से वही सवाल आ गया, इसमें रिपीट करने की जरूरत ही नहीं है। तो sodium bicarbonate is the correct answer baking soda का। आगे देखते हैं, saccharin is made up of, saccharin किसका बना होता है? टोल्यून, फिनॉल, प्रोपेन या butane? Saccharin, saccharin is made up of, polymer से ये क्वेश्चन है आपका, एक्सरसाइज आपका चैप्टर नेम है पॉलीमर। टोल्यून, फिनॉल, प्रोपेन या ब्यूटेन, इनमें से किससे? तो टोल्यून होता है, टोल्यून से मिलकर बनता है सैकरीन।
करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, टोल्यून। इसको क्या करिएगा, एक बार आप जाइएगा केमिस्ट्री उठाइएगा, आप इलेवेंथ क्लास की केमिस्ट्री उठाइएगा। इलेवेंथ क्लास की केमिस्ट्री में एक चैप्टर आएगा, या गूगल पे डालिएगा polymers, polymers in everyday life करके एक चैप्टर होगा, गूगल पे आप डालिएगा, वहां से आपका जितने भी आप पॉलीमर्स यूज कर रहे हैं उनके बारे में एक बेसिक डेटा मिल जाएगा। उस पूरे चैप्टर की रीडिंग कर लीजिएगा, वहां से इस टाइप के क्वेश्चन आपके सारे हो जाएंगे। उस पूरे चैप्टर की बिना रीडिंग किए बिना आपके क्वेश्चन सही नहीं होंगे। तो आपका होमवर्क आप यहाँ से एक नोट कर लीजिएगा। आज का होमवर्क आपका ये है कि आप गूगल पे जाएंगे और वहाँ पे सर्च करेंगे पॉलीमर्स इन एवरीडे लाइफ, या इलेवेंथ क्लास की बुक में जाएंगे और वहाँ पे दो पार्ट चलते हैं। तो पार्ट टू में शायद मेरे ख्याल से नौवां या दसवां चैप्टर है पॉलीमर। पॉलीमर को आप पढ़ेंगे वहां से तो इसका आपका ये पॉइंट जो है वो क्लियर हो जाएगा। चैप्टर फोर एनसीईआरटी, ठीक है प्रक्षित, बहुत बढ़िया। चलो आगे बढ़ते, अगला question, PVC is obtained by the polymerization of. PVC होता है एक तरीके से पॉलीमर होता है, ये किससे प्राप्त किया जाता है? पॉलीमर क्या होता है? बेसिकली एक सिंगल यूनिट होती है, सिंगल यूनिट को कई बार अगर जोड़ देते हैं, जैसे चैन होती है ना, चैन को जैसे जोड़ते हैं इस तरीके से, जुड़ता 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 चला गया तो एक तरीके से पूरी चैन बन जाती है। तो छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं जो रिपीट होते हैं एन फॉर्म में, वो बनाते हैं एक तरीके से पॉलीमर, ठीक है। तो यहाँ पे बताइए PVC, PVC vinyl chloride, vinyl chloride एकदम से सही आंसर है। सही आंसर आपका क्या है? विनाइल क्लोराइड। देखो अगर आपको नहीं पता था ना तो दिमाग लगा लेते। दिमाग क्या लगाते कि पीवीसी है ना, यहाँ पे एक किसी की फुल फॉर्म होगी, यहाँ पे एक बी दे रखा है, यहाँ पे सी दे रखा है, तो बी से हो गया विनाइल, सी से हो गया क्लोराइड। ऐसे दिमाग लगा के भी ये क्वेश्चन किया जा सकते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर। Which amidst the following is not a gem stone. इनमें से कौन सा जेम स्टोन नहीं है? रत्न बोलते हैं जिसको जेम स्टोन बोलते हैं, इनमें से कौन सा नहीं है? कैट्स आई, टोपास जिसको पुखराज बोलते हैं, कई लोग जाएंगे आप लोग जब ऋषिकेश वगैरह या और भी जगह पर जहाँ पर आ, आ, पूजा वगैरह होती है, वहां पर ये चीजें मिलती हैं आपको, ओपल, पर्ल, पुखराज पहनाए जाते हैं अंगूठी के अंदर। तो इनमें से कौन सा जेम स्टोन नहीं है? पर्ल, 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 ठीक है, ठीक है। आप लोग उस क्वेश्चन को रिलेट कर रहे हैं जो पहले मैं करा चुका हूं आप लोगों को, उससे रिलेट कर रहे हैं ना, उससे रिलेट कर रहे हैं तो एकदम गलत कर रहे हैं। जेम स्टोन वहां पे वो क्वेश्चन अलग था, अलग लैंग्वेज में था, ये क्वेश्चन अलग है। तो घर पे जाइएगा, दोनों क्वेश्चन को कंपेयर करिएगा, अंतर क्या है दोनों में। तो यहाँ पे जो कैट्स जो आई होती है ना, टोपाज और ओपल और पर्ल, ये सब क्या है, जेम स्टोन कहलाते हैं एक तरीके से। लेकिन लेकिन जो कैट्स आई है, ये कोई भी किसी तरीके का जेम स्टोन नहीं है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे कैट्स आई। निधि पूछ रही है कि पॉलीथीन किससे चीज से बनी होती है। आप देख रहे हैं ना, पॉलीथीन का नाम क्या है, पॉलीइथीन, पॉली इथीन होता है। तो इथीन होते हैं कई सारे, कई सारे इथीन मिला के, पॉली मतलब कई सारे और इथीन मतलब इथीन, कई सारे इथीन के जो मोनोमर्स होते हैं, मोनोमर्स मतलब सिंगल यूनिट, सिंगल यूनिट को बोलते हैं मोनोमर्स और मल्टीपल यूनिट को बोलते हैं पॉलीमर्स। तो कई तरीके की जो इथीन की सिंगल यूनिट है इनको ऐड करके बनाया जाता है पॉलीथीन। ठीक है, चलो आगे देखिएगा जल्दी से। Which of the following vegetable oil does not contain essential fatty acid? निम्नलिखित में से किस वनस्पति तेल में आवश्यक वसा अम्ल नहीं होते हैं? एक ऐसा ऑयल है, वेजिटेबल ऑयल है, जिसमें फैटी एसिड्स नहीं होते हैं, फैटी एसिड्स नहीं पाए जाते हैं, बाकी सब में पाए जाते हैं। मस्टर्ड ऑयल में फैटी एसिड होता है, कोकोनट ऑयल में भी फैटी एसिड होता है, ग्राउंडनट ऑयल में भी यानी कि मूंगफली का तेल, उसमें भी फैटी एसिड होता है। लेकिन आपका जो सनफ्लावर ऑयल है ना, सूरजमुखी का तेल, सूरजमुखी होगा बेटा इसका आंसर, सूरजमुखी का तेल, सूरजमुखी के तेल में फैटी एसिड नहीं होंगे। तो आजकल जो तेल वगैरह चलते हैं, सनफ्लावर ऑयल यूज करिए, पूड़ी वगैरह के लिए लोग अलग से यूज करते हैं। तो अब जो है ना, लोग मस्टर्ड ऑयल की जगह पर, या पहले लोग डालडा खाया करते थे, घी खाया करते थे, गांव में पहले डालडा चलता था, डालडा के बाद आया रिफाइंड, ठीक है, रिफाइंड बोलते हैं उसको। फिर रिफाइंड में भी कई सारी कैटेगरी आ गई, उसमें आपका सनफ्लावर ऑयल अलग आ गया, राइस ऑयल अलग आ गया, राइस ब्रान ऑयल अलग आ गया, इस तरीके के कई सारे ऑयल चलते हैं। सबसे अच्छा आप लोगों के लिए यूज में रहेगा, अगर कोई अगर चाहता है यूज करना कि फैटी एसिड्स ना जाए उसके अंदर में, तो सन, अ, राइस ऑयल यूज कर सकता है, राइस ब्रान ऑयल करके आता है, उसको यूज कर सकते हैं। ठीक है, चलिए 400 या 500 लीटर के आसपास अप्रोक्स मिलता है वो। आगे देखते हैं। So the next question is the metallic constituents of hard water are. कठोर जल के जो धात्विक घटक हैं वो कौन कौन से होते हैं? जो पानी होता है दो तरीके का होता है, soft water and hard water. Soft water में आपका झाग वगैरह बन जाता है, हार्ड वाटर में पानी जब साबुन मिलाते हैं तो झाग नहीं बनता है। तो यहाँ पर कौन से ऐसे मेटल्स या कौन से एलिमेंट ऐसे पाए जाते हैं जिनकी वजह से उसमें झाग नहीं बनता है? तीन तरीके के एलिमेंट होते हैं जिनको बोलते हैं हम लोग calcium, magnesium and the iron. Calcium, magnesium and the iron is the correct answer. तो यहाँ पे कैल्शियम होगा, उसमें मैग्नीशियम होगा, आयरन होगा, जिस वजह से पानी में झाग नहीं बनता है। C is the correct answer. चलिए आगे देखते हैं। The pH of human blood is between, human blood की ब्लड की जो पीएच होती है वो कितनी होती है? 6.5 टू 7, 7.5 टू 8, 8 टू 9 या 4.5 टू 5। जिन लोगों को पीएच नहीं पता है वो एक तरीके की स्केल होती है, वो स्केल होती है 0 से लेकर 14 तक, 0 से 14 तक, और 7 जो होता है उसमें न्यूट्रल पॉइंट होता है। क्या होता है? न्यूट्रल पॉइंट होता है। इधर बढ़ेंगे जब 6 5 4 3 2 1, 6 5 4 3 2 2 1 0, तो आपका बढ़ेगा एसिडिक करेक्टर। 7 से जब पढ़ेंगे किसकी तरफ? 14 की तरफ, 7 8 9 10, इधर बढ़ेंगे तो बढ़ेगा क्या? बेसिक।
ठीक है, तो ह्यूमन ब्लड होता है स्लाइटली बेसिक होता है, एसिडिक नहीं होता है। तो इसका जो पीएच रहेगा वो 7.5 से 8 के बीच में रहता है, 7.4 के अप्रोक्स भी मानते हैं उसको। तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर बी, स्लाइटली बेसिक या अल्कलाइन होता है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल। Which of the following imparts deep blue colour to glass? निम्नलिखित में से कौन जो है कांच को गहरा नीला रंग प्रदान करता है? Cobalt oxide, cupric oxide, ferrous oxide या निकल ऑक्साइड, इनमें से कौन सा? ये भी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का है, जितनी भी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री आपके सामने आती है ये आपको रटनी पड़ेगी, रटनी पड़ेगी, रटनी पड़ेगी, याद रखनी पड़ेगी। डीप ब्लू कलर किसकी वजह से आता है? डीप ब्लू कलर आता है बेटा निकल ऑक्साइड यूज की जाती है, निकल ऑक्साइड की वजह से इसमें आपका ग्लास में डीप ब्लू कलर आता है। निकल ऑक्साइड, फेरस ऑक्साइड नहीं होगा बेटा, हल्का सा उसमें रेडिश आएगा, निकल की वजह से आपका आएगा इसमें ब्लू कलर आएगा। Nickel oxide is the correct answer, so D is the correct answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following fibres catches the fire least? निम्नलिखित में से कौन सा फाइबर सबसे कम आग पकड़ता है? नाइलॉन, कॉटन, रेयॉन या टेरिकॉट। ये कई तरीके से आपके फाइबर कहलाते हैं, ठीक है। जैसे नाइलॉन की रस्सियां वगैरह बनती हैं, कॉटन के कपड़े बनते हैं, रेयॉन भी यूज होता है कई तरीके के फाइबर में, और टेरिकॉट, टेरिकॉट के कपड़े आते हैं, जो चिकने कपड़े होते हैं ना, चिकने चिकने कपड़े होते हैं, एकदम से ऐसे लगो कि मखमल के कपड़े हैं, वो टेरिकॉट के कपड़े कहलाते हैं। टेरिकॉट के कपड़े, कॉटन के कपड़े। तो कॉटन की बेडशीट होती है वो कम, अगर कुछ माचिस वगैरह गिर जाए उसके ऊपर तो कॉटन की बेडशीट कम जलती है, लेकिन जो टेरिकॉट की जो बेडशीट होती हैं ये बहुत जल्दी जलती हैं, ठीक है, बहुत जल्दी जलती हैं, ठीक। अब इसमें से सबसे कम कौन, जो कॉटन होगा ना, कॉटन जो है वो कम फायर पकड़ता है, लेकिन जो नाइलॉन, रेयॉन और टेरिकॉट हैं, ये जितने भी आप तरीके के फाइबर हैं ये बहुत तेज आग पकड़ते हैं। कॉटन सबसे लेट आग पकड़ता है, अगर जलाएंगे भी ना तो थोड़ा सा जलेगा बुझ जाएगा, जलेगा बुझ जाएगा, एक साथ इकट्ठा नहीं जलता है, ठीक है। तो इस वजह से आंसर होगा आपका कॉटन। आगे देखते हैं। Which of the following is used as the filler in tyre of rubber? Rubber के टायर में जो फिलर का काम किया जाता है उसमें क्या डालते हैं? इसमें एक्चुअली रबर के जो टायर होते हैं इसमें कार्बन ब्लैक एक सब्सटेंस होता है, उसका यूज किया जाता है। Carbon black is the correct answer, carbon black, और कुछ नहीं इसमें याद करने लायक, कार्बन ब्लैक फिलर का यूज करते हैं। चलो, Which of the following alloy is used in making magnet? Magnet का बनाने के लिए किस अलॉय का यूज किया जाता है? ड्यूरालुमिन, स्टेनलेस स्टील या एल्निको या मैग्नेलियम, इनमें से किस एलॉय का यूज करते हैं मैग्नेट बनाने में? मैग्नेट बनाने में किसका यूज किया जाता है, जल्दी से बताइए।
ना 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 मैग, मैग्नेलियम नहीं होता, मैग्नेलियम नहीं होता। आप लोगों को लग रहा होगा कि मैग्नेट एम जी है, एम ए जी मैग्नेट नाम से है, तो यहाँ पे मैग्नेलियम भी क्या हो जाएगा, मैग्नेट से रिलेटेड है, ऐसा नहीं होगा। एल्निको एक, एक एलॉय होता है, एल्निको, एल्निको, ठीक है। एल्निको इसको सही नहीं लिखा हुआ है, बेसिकली मैं इसको लिखना चाहिए था, बेसिकली इसको लिखना चाहिए था कैसे, ये एल्निको लिखना चाहिए था ऐसे, एल्युमिनियम, निकिल और कोबाल्ट, तीन तरीके के इसमें मेटल मिलते हैं जो बनता है एलॉय। अभी बताया था आप लोगों को एल्निको, बहुत कुछ क्वेश्चन पहले मैंने बताया था एल्निको आप लोगों को। एल्युमिनियम, निकिल, कोबाल्ट, इसको बोलते हैं एल्निको, ठीक है। इन्हीं से बनता है आपका मैग्नेट बनाई जाती है इनसे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मुझे पता है आप लोगों की जो सोच है ना, निसु और सदाब खान हंस रहे हैं, अब मैं भी उसी स्टेज से गुजरा हूं, मुझे पता है आदमी क्या सोच, सोच लेता है यहाँ पर कि मैग्नेट और मैग्नीलियम एक ही जैसी चीज है, वहीं से लगा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, इसीलिए तो पढ़ते हैं लोग। आगे देखते हैं, मिल्क टेस्ट साबर, वही यार दूध खट्टा हो जाता है, पता है, दूध से दही जम जाता है, लैक्टिक एसिड जैसी चीज है, और लैक्टोबैसिलस एक तरीके का बैक्टीरिया होता है, तो सिंपल लैक्टिक एसिड देखो लगा दो और कुछ सोचो मत। लैक्टिक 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 लैक्टिक, दूध जैसे ही खट्टा होने का नाम आए या दूध फटे, दूध दही बने, दूध खट्टा हो, सब में जिम्मेदारी किसकी होगी, लैक्टिक एसिड। दूसरा लैक्टिक एसिड जब हम दौड़ते वगैरह ना बहुत दिनों के बाद, और दौड़ने के बाद हमारी जो बॉडी में दर्द होता है, पैरों में दर्द होता है, तो वहां भी एक एसिड का निर्माण होता है, लैक्टिक एसिड का निर्माण होता है मसल्स में। लेकिन जब हम क्या करते हैं, कुछ दिन और दौड़ते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, उसके बाद वो दर्द खत्म हो जाता है, मतलब वो एसिड डिजॉल्व हो जाता है। दूसरा जो हमको एसिडिटी होती है, उस केस में भी स्मॉल इंटेस्टाइन से स्टमक मांग करता है एक एसिड की, तो स्मॉल इंटेस्टाइन जो एसिड देती है उसको भी हम लोग लैक्टिक एसिड बोलते हैं। तो तीन जगह मैंने बता दी, यही तीन क्वेश्चन लैक्टिक एसिड से बन सकते हैं। चलो आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन कहां पहुंच गए हम लोग। हम्म the polymerization of which of the following is used in the manufacturing of polythene in industry. अभी अभी बता चुका हूं, निधि ने सवाल किया था, निधि को मैंने समझाया था ये क्वेश्चन, और यहीं से आप लोग आंसर दे सकते हैं कि पॉलीइथीन मतलब इथीन एक तरीके का मोनोमर है, उस मोनोमर का यूज करके कई सारे मोनोमर मिला के बना लेते हैं पॉलीइथीन। पॉली मतलब बहुत सारे इथीन, तो पॉलीथीन हो गया। किसका आंसर हो जाएगा इसमें, इथिलीन। करेक्ट आंसर हो जाएगा ethylene, D is the correct answer. ठीक है, समझ गए ये चीज, इथिलीन, बहुत बढ़िया, सबका आंसर सही होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। Which of the following chemical materials is responsible for the depletion of ozone layer in the atmosphere? वायुमंडल में ओजोन परत के ह्रास के लिए कौन सी जिम्मेदार है? दुनिया चिल्लाती रही फ्रिज कम चलाओ, फ्रिज कम चलाओ, फ्रिज से जो गैस निकलती है क्लोरोफ्लोरोकार्बन CFCL, ये जिम्मेदार है ओजोन लेयर डिप्लीशन के लिए। तो हम क्यों ना लगाएं इसका answer, C answer is correct, chlorofluorocarbon. अरे CO2 नहीं होगा, अरे भगवान, CO2 लगा लो पहले, पहले CO2 लगा लो आप लोग, आप लोग लगा लो CO2, चलो CO2 लगा लो। CO2 रिस्पॉन्सिबल होगी green house gas effect, green house gas कहलाते हैं उसको। तो ये आपका जो ग्लोबल वार्मिंग है ना, इसमें आपका मेन रोल प्ले करती है CO2। लेकिन बात करूं ozone layer depletion, ozone layer में छेद हो जाना, वो उसका काम किसका है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगी सीएफसी। और सीएफसी एक तरीके से कैटलिस्ट का काम करती है कि जो O3 है, O3 का रिडक्शन होता है O2 और O, फिर ये O मिलती है O2 में, फिर O2 में कन्वर्ट होती है। तो O3, O3 जो डिप्लीशन क्या होता है, ओजोन जो होती है वो O3 होती है, और इसका जो डिप्लीशन होगा दैट मीन्स O2 और प्लस O में कन्वर्ट हो गई। अब क्या हो जाएगी, जो O, ये O टूटी ना, ये जो सिंगल O है ये फिर से जाके मिलेगी O3 से, दूसरे O3 से, और जैसे ही ये O3 O मिलेगी, अब ये क्या बना देगी, फिर से O2 और प्लस O2 बना देगी। इस तरीके से होता है डिप्लीशन ओजोन लेयर का। दो, दो, दो केमिकल रिएक्शंस होती हैं। पहला O3 बनता है O2 प्लस O में, और ये O जो है ना एक रेडिकल होता है, रेडिकल मतलब ये घूमता रहता है एकदम फ्री होके, और जैसे इसको O3 मिलती है इससे मिलेगा और O2 O2 बना देगा। तो ऐसे तरीके से जो आपका ओजोन लेयर खत्म हो जाती है, ठीक है। सेविंग, सेविंग क्रीम वगैरह जितने भी हाँ ये हैं, ऐसी चीज हैं, ठीक है, सेविंग क्रीम में भी रहती है और कई सारे केमिकल्स वगैरह भी हैं, तो ये तो रहता है, लेकिन वो आपका ओजोन लेयर में डायरेक्ट नहीं जाती है, लेकिन जो आपकी गैस आती है फ्रिज वगैरह में ये डायरेक्ट जाती है। Which of the following is the main nitrogenous waste in the humans? अब ये बायोलॉजी का क्वेश्चन है, जिसने भी मेरी क्लास करी होगी, डाइजेशन वाली अच्छे से क्लास की होगी, वो इसका आंसर दे लेगा। निम्नलिखित में से कौन मानव में मुख्य नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट पदार्थ है? अपशिष्ट मतलब waste material. Ammonia, urea, uric acid, ammonia nitrate. जल्दी से बताइए। गुड इवनिंग सीमा देवी। सीमा आप लेट हो गई बहुत ज्यादा आज, जल्दी से बताइए बच्चा, इसका आंसर गलत मत देना। शरीर में क्या बनता है जिससे जोड़ों में दर्द होने लगता है, एसिडिटी होने लगती है, डाइजेशन सिस्टम खराब हो जाता है, लोग बोलते हैं कि पानी अच्छा पियो, तो शरीर में बनता है यूरिक एसिड। तो जो मोस्ट नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट होता है वो होता है uric acid, uric acid, uric acid बनता है। Uric acid is the correct answer. और ये यूरिक एसिड ए और बी दोनों गलत हैं, अमोनिया यूरिया। बाद में यही यूरिक एसिड यूरिया में कन्वर्ट होता है, फिर ये अमोनिया में कन्वर्ट होता है। जो लीवर होता है, लीवर इसमें हेल्प करता है। अगर लीवर का फंक्शन खराब हो जाए ना, तो शरीर में आज ये किडनी जो है, किडनी ना निकाल पाए इस यूरिक एसिड को बाहर यूरिया के फॉर्म में, तो ये चीज़ ना बॉडी के लिए खराब होती है। फिर यही यूरिया बाद में फिर से अमोनिया बन जाएगी, और अमोनिया शरीर के लिए बिल्कुल भी फायदेमंद नहीं होती है, ठीक है। चलिए राहुल बंसल, चलो आगे बढ़ते हैं। छह बजे किसकी क्लास होती है? जीके क्लास होती है। मैं तो अभी छह बजे क्लास ले नहीं रहा हूँ, इसी वजह से नहीं ले रहा हूँ। पहले आप ये खत्म कर लो, फिर मैं इकोनॉमी क्लास आप लोगों को करवा दूंगा। छह बजे मेरी किसकी क्लास होती है जीके की? मैं तो नहीं लेता हूँ। एस्प्रिन, एस्प्रिन क्या है एक तरीके से? Aspirin, methyl benzoic acid, methyl salicylate, acetyl salicylic acid या फिनाइल सेलिसिलेट। तो ये आपको रटना पड़ेगा, इस जितने फॉर्मूले हैं इस तरीके के बनते हैं कि एस्प्रिन क्या है एक तरीके से।
अच्छा अच्छा मैथ की क्लास है, ठीक है ठीक है, मैं छोड़ दूंगा थोड़ी देर में, पांच मिनट रुक जाइए। करेक्ट आंसर होगा acetyl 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 salicylic acid, C is the correct answer. Sudhanshu Mato, Raghbunda Rana, बहुत बढ़िया यार, क्या बात है, सब लोगों के आंसर सही आ रहे हैं, बहुत बेहतरीन यार। जब आप लोगों जैसे स्टूडेंट मिलते हैं ना, पढ़ाने में मजा भी आता है, सब बढ़िया बच्चे बैठे हुए हो। Which of the following is the petroleum wax? निम्नलिखित में से कौन पेट्रोलियम मोम है? मोम बोलते हैं इसको, पेट्रोलियम वैक्स बता रहा था, पेट्रोलियम जेली, वैसलीन, वो इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। इसको बोलते हैं पैराफिन वैक्स। करेक्ट आंसर होगा पैराफिन वैक्स। तो पैराफिन वैक्स जो होती है वो होती है पेट्रोलियम वैक्स, ठीक है, paraffin, C is the correct answer. और जो मधुमक्खी जो छत्ता होता है जहां से शहद निकालते हैं, इसको बोलते हैं बीज वैक्स, ठीक है। फिर कॉर्नोबा मोम होते हैं, कई तरीके के जजोबा वैक्स होते हैं, कई तरीके के पेड़ से भी वैक्स निकलते हैं कई तरीके के, तो अलग अलग वैक्स होते हैं, लेकिन अभी दो पढ़ो आप लोग, बीज वैक्स और पैराफिन वैक्स। पेट्रोलियम जेली से निकलता है ये पैराफिन वैक्स। चलो जल्दी से बढ़ते हैं आगे। Which of the which of which variety of the coal contains recognizable traces of the original plant material? कोयले की किस किस्म में मूल पादप सामग्री पहचानने योग्य अंश होते हैं? अब ये सवाल थोड़ा सा दिमाग लगाने वाला है, अच्छा सवाल है, ऐसे सवाल मैं अच्छे सवाल की कैटेगरी में डालता हूं जहां पे रटने वालों कोई काम नहीं है। Which variety of coal contains recognizable traces of the original plant material? इसका जवाब देखें कौन सही देता है। एंथ्रेसाइट, चलो अच्छा है। अजी, अजीत का आया एंथ्रेसाइट, अभय का आया पीट, बहुत अच्छा बहुत अच्छा, पीट पीट पीट। देखो होता क्या है ना बच्चा, जो ट्रेसेस होते हैं किसी भी प्लांट के या कहीं के भी, वो तब तब मिलेंगे ना जब उसका बेस्ट मटेरियल बच जाएगा। अब एंथ्रासाइट को जलाएंगे जिसमें 90% कोयला होता है, तो 10% ही तो मिलेगा बेस्ट मटेरियल, उससे कैसे पता कर पाएंगे? तो कोयले की जो सबसे गंदी प्रजाति होती है, गंदी किस्म होती है पीट। पीट को जब जलाएंगे तो जिसमें कोयले की मात्रा कम होती है जल जाएगा, लेकिन राख बहुत ज़्यादा बचेगी। तो वहां से हम आइडिया लगा सकते हैं कि कौन सा प्लांट का है, कौन सा प्लांट मटेरियल है। तो correct answer is peat, C is the correct answer. ठीक है, कॉमन सेंस का क्वेश्चन था ये। आगे देखते हैं अगला question. Which is the purest form of iron? Iron की प्योरेस्ट फॉर्म कौन सी है? ये भी इसका घसा पिटा क्वेश्चन है, जो ब्रॉट आयरन या गढ़ा लोहा बोलते हैं जिसको, this is the purest form of iron, wrought iron, गढ़ा लोहा। तो D is the correct answer, ये इसको रट के रख लीजिएगा एकदम। आगे देखते हैं, जल्दी छोड़ते हैं, छह बजे छोड़ने की कोशिश कोशिश कर रहा हूं। Which of the following metals form an amalgam with the other metals? Amalgam बनाता है कौन? लेड, टीन, जिंक या मरकरी? ठीक है, मरकरी, मरकरी एक अमलगम, जब भी बात आएगी अमलगम बनाता है अदर मेटल्स के साथ में, तो वो हो जाएगा आपका mercury is the correct answer. Mercury बनाता है अमलगम, ठीक है, हमेशा रट लीजिए, मेटल्स के साथ में अमलगम बनाता है कौन? मरकरी बनाता है। बहुत अच्छे बच्चा, आगे देखते हैं।
Detergents use for cleaning clothes and the utensils contain, कपड़े और बर्तन साफ करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले डिटर्जेंट में क्या होते हैं? नाइट्रेट्स होते हैं, बाइकार्बोनेट्स होते हैं, सल्फोनेट्स होते हैं या बिस्मथेट्स होते हैं, इनमें से क्या? जल्दी से बताइए। तो ध्यान दीजिएगा कि जो जो आपके कपड़े होते हैं ना, वहां पर इनका जो मुंह होता है, जो जहां पे जाके लग जाता है तेल के ऊपर, तेल के ऊपर या गंदगी के ऊपर, डर्ट के ऊपर, तो उनको बोलते हैं सल्फोनेट्स। सल्फोनेट्स होते हैं, yes, sulphonates, sulphonates is the correct answer, sulphonates. बहुत बढ़िया बच्चा, 395। आगे देखते हैं अगला question, radioactive disintegration of uranium ultimately results in formation of, uranium के जो रेडियोधर्मी विघटन के परिणामस्वरूप अंततः क्या बनता है? जल्दी बताएं, अच्छा क्वेश्चन है ये। Radioactive disintegration of uranium ultimately results in the formation of radium, thorium, polonium या लेड। जल्दी से जल्दी से बताइए। सीमा देवी बेटा क्लास डेली लगती है और चार दिन से लगातार लग रही है, प्लेलिस्ट भी आप लोगों की सबकी बन चुकी है और मैंने टारगेट लिया है आप लोगों को थाउजेंड क्वेश्चन आपका कराने का साइंस में, तो 400 हो चुके हैं आप लोगों के आज खत्म, 600 बचे हुए हैं जिसमें 200 केमिस्ट्री और 400 बायो बचे हुए हैं। अगर मैं अभी भी आपसे बोल रहा हूं कि जो रिस्पॉन्स है आप लोगों का अच्छा रहा, जो कि दिन पे दिन गिर रहा है, काफ़ी लोग मतलब आप अब नहीं आ रहे हैं, रिस्पॉन्स अच्छा रहा आप लोगों का, तो जैसे आपका हिस्ट्री की सीरीज, इकोनॉमिक्स की सीरीज, पॉलिटी की सीरीज या ज्योग्राफी की सीरीज, सबकी हज़ार हज़ार क्वेश्चन की सीरीज लेके आएंगे। दस दिन में हज़ार क्वेश्चन ज्योग्राफी खत्म, दस दिन में हिस्ट्री खत्म, दस दिन में आपकी पॉलिटी के थाउजेंड क्वेश्चन खत्म, ऐसा हम लोग कर सकते हैं, बट आप लोगों का रिस्पॉन्स आना चाहिए। अच्छा, पीडीएफ आपको मिल जाएगी at the rate my study lab पर। चलो इसका आंसर बताइए पहले से, क्या बनेगा आप लोगों का? थोरियम बनता है, थोरियम बनता है, thorium is the correct answer होगा, थोरियम होता है, thorium is the correct answer. तो इसके बाद क्या होता है, जब यूरेनियम जब रेडियो एक्टिव मटेरियल होता है, इसका जब डिसइंटीग्रेशन हो जाता है, इसके बाद इसमें बनता है थोरियम। बाद में थोरियम का भी यूज किया जाता है मिलिट्री वगैरह में, आपका वेपन्स वगैरह बनाने में। तो जहाँ जहाँ पे न्यूक्लियर कंट्रीज हैं उनकी ट्रीटीज़ होती हैं कि जब भी कभी यूरेनियम का यूज करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ एनर्जी बनाने के लिए करेंगे, लाइट वगैरह बनाने के लिए करेंगे। तो जो उसका वेस्ट मटीरियल बचता है, थोरियम जो वेस्ट मटीरियल बचता है, इसको पूरी जो संस्था होती है वो अपनी निगरानी में रखती है कि कितना यूरेनियम कौन सी कंट्री यूज कर रही है, कौन सी कंट्री उस यूरेनियम को यूज करने के बाद उसका जो बेस्ट मटेरियल है कितना जमा कर रही है, ये पूरा डेटा होता है, पता है आप लोगों को। वरना कोई कंट्री क्या करेगी, थोरियम से फिर वेपन्स बनाने लगेगी और वो कंट्री अपने आप में ही बहुत ही शक्तिशाली हो जाएगी। ठीक है, चलो आगे देखते हैं अगला question. Which of the following is used in making smoke bombs? जो स्मोक बम्स होते हैं, जो धुएं के बम होते हैं, फुसकी बम जिसको बोलते हैं, इनको बनाने के लिए किसका यूज होता है? सल्फर, फास्फोरस, हाइड्रोजन या कार्बन। ठीक है, सल्फर, फास्फोरस, हाइड्रोजन या कार्बन, इनमें से किसका यूज किया जाता है फुसकी बम बनाने के लिए?
बहुत बढ़िया, थैंक यू मयंक 150 लाइक करवाने के लिए। चलिए, सल्फर का यूज होता है, सल्फर का यूज होता है फुसकी बम बनाने के लिए, ठीक है। तो फुसकी बम बनाने के लिए सल्फर का यूज होता है, कार्बन का नहीं होता। गलत दे रखा है इसमें आंसर, चेंज कर लीजिएगा। फिर आता है आगे answer, German silver is an alloy of. German silver होती है वो किसकी मिश्र धातु कही जाती है? Copper nickel and the silver, silver copper and the aluminium, zinc copper and the nickel, या zinc silver and the copper. जल्दी से बताइए। सिल्वर जो जर्मन सिल्वर होती है is an an alloy of German silver. C zinc copper and the nickel, zinc copper and the nickel का जो अलॉय होता है इसको बोलते हैं हम लोग जर्मन सिल्वर। बहुत अच्छी अलॉय होता है ये। Zinc silver and the copper, zinc silver and the copper, copper nickel and the zinc, zinc silver and copper. चलिए, जिंक सिल्वर कॉपर नहीं होगा, जिंक सिल्वर कॉपर कई लोगों का आया हुआ है, ठीक है। सिल्वर नहीं होती, सिल्वर नहीं यूज करते बेटा, सिल्वर नहीं होगी इसमें, जिसमें होता है बेटा निकल, निकल हार्डेस्ट मटेरियल होता है, कॉपर यूज करेंगे, जिंक यूज करेंगे। कॉमन सेंस लगा के देखेंगे, सिल्वर यूज नहीं करेंगे, सिल्वर का यूज क्यों करेंगे, तो निकल का करेंगे ना। आयरन निकल जैसी चीजें हैं जो आपकी पाई जाती हैं जमीन के अंदर, बहुत ज्यादा हार्डेस्ट मटेरियल भी होते हैं, तो nickel copper and zinc, C is the correct answer, ठीक है, सिल्वर नहीं होता। आगे देखेंगे अगला question, a metal is exposed to the atmosphere for some times, it becomes coated with green carbonate, the metal must be silver, copper, aluminium, zinc. अब ये क्वेश्चन देखिए अच्छा है, अप्लाइड केमिस्ट्री का है। कोई ऐसा मेटल है जिसको रखा गया है एटमॉस्फेयर में कुछ देर के लिए, मतलब कुछ समय के लिए, और उसके ऊपर एक हरे कलर की एक कार्बोनेट की परत जम जाती है, वो मेटल कौन सा है? हाँ फास्ट कर रहा हूँ बेटा, मंडी आ, मंडी मंडी पिंड, मंडी पिंड, हाँ मैं खत्म कर रहा हूँ। कॉपर होता है बेटा, कॉपर पे क्या जमती है, हरे कलर की जमती है, और जो आयरन होता है उस पर ब्राउन कलर की जो जमती है, जो रस्ट बोलते हैं जिसको आयरन बोलते हैं। तो copper is the correct answer, इस पर आपका ग्रीन कलर की परत जमेगी। आखिरी क्वेश्चन आपका 400, which of the following pairs of material serves as the electrodes in the chargeable batteries commonly used in devices such as torch lights, electric shapes? एक धातु कुछ समय के लिए वायुमंडल के संपर्क में रहती है, ये हर एक नहीं नहीं ये गलत है, ये आप हिंदी वाला छोड़ दीजिएगा, हिंदी इसकी गलत है, इंग्लिश देखिएगा। टॉर्च लाइट वगैरह में commonly used in device such as a torch light, electric savers, इनमें B is the correct answer. Nickel and cadmium use होते हैं, nickel and the cadmium, iron and cadmium use नहीं होंगे, lead peroxide and the lead use नहीं होंगे, जिंक कार्बन यूज नहीं होते हैं, निकल और कैडमियम होते हैं जो आपका एक तरीके से इलेक्ट्रोड के काम में आते हैं, बैटरी जो बनती है उसमें इलेक्ट्रोड होते हैं निकल और कैडमियम के। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर बी, निकल एंड कैडमियम। चलिए, आशीष कुमार पांडे बोल रहे हैं कि सर आप बहुत आसान क्वेश्चन कराते हो। बेटा मैं आसान करवाता नहीं हूँ आशीष, ये जो SSC में क्वेश्चन आए हुए हैं मैं वही करवा रहा हूँ SSC CGL में। मेरा इसमें आसान और टफ से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन आपके SSC में पास्ट ईयर में आए हुए हैं उन्हीं बेसिस में मैं करवा रहा हूँ। बहुत टफ करवाने का मतलब ही नहीं है कुछ, और मैं करवाऊंगा आप लोगों को, ठीक है, जितने भी आपके SSC रिलेटेड होंगे। तो आशीष का ये डाउट है कि सर बहुत ही आसान क्वेश्चन करवाते हैं। आसान वाली बात नहीं बेटा, देखो एग्जाम, हर एग्जाम का अपना एक लेवल होता है, तो जिस तरीके के SSC में क्वेश्चन आते हैं उसी तरीके में क्वेश्चन आपको करवा रहा हूँ, ठीक है। क्लियर है चीज़?
चलो, बाकी आप लोगों को जो आपकी पीडीएफ है वो मिल जाएगी इसमें। स्टडी lab जो आपका ग्रुप है टेलीग्राम का, इसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको टेलीग्राम पे लिस्ट मिल जाएगी। अगर आपको ये अच्छा लग रहा है सेशन तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि और अच्छे वीडियोज़ हम आपके सामने ला पाएँ इस तरीके के, ठीक है। और ये सीरीज चलती रहेगी, परेशान ना होइएगा इसमें, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर, तब तक के लिए टाटा बाबा, टेक केयर। और जो मैंने होमवर्क दिए हैं वो आप लोग रिवाइज कर लीजिएगा। कल और भी सौ क्वेश्चन होंगे आपके केमिस्ट्री के, इसके बाद आपके अगले क्वेश्चन जो होंगे सौ, वो भी केमिस्ट्री के होंगे, फिर आखिरी में चार सौ क्वेश्चन बायोलॉजी करा जाएंगे। तब तक के लिए tata bye bye, take care, bye guys, bye.